जी मेरी आवाज आ रही है? हेलो जी अहमद अब्दुल।
अस्सलाम सर। जी सर, इधर ही हैं।
जी सनान, आप भी जिंदा हैं?
जी सर।
जबरदस्त। अच्छा जी।
Yes sir.
जी जी। अभी जनाब मैंने जो आपको प्रोसेसेस का इंटरेक्शन तो काफी तफसील से समझा दिया है और मुझे उम्मीद भी है कि आपको समझ आ गया होगा। अब हम थोड़ा सा इंटीग्रेशन की बात करेंगे, थोड़ी सी स्कोप की करेंगे, ताकि स्कोप पे जाते हुए हमें कोई दिक्कत ना हो, मतलब कहीं कोई प्रीवियस लिंक मिसिंग ना हो। जहां तक इंटीग्रेशन का ताल्लुक है तो इंटीग्रेशन में तो आपको अंदाजा है कि हमारे पास जितनी भी प्रोसेसेस हैं साथ की साथ, they are all in control, they are they are parental processes, भले वो इनिशिएशन हो, प्लानिंग हो, एग्जीक्यूशन हो, मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल हो या क्लोज हो, इंटीग्रेशन का प्रोसेस हमेशा इंचार्ज होता है, बेशक वो एक प्रोसेस हो या एक से ज्यादा प्रोसेस हो। अगर आप अंडरस्टैंड करें तो आप देखेंगे कि इनिशिएशन के अंदर हमारे पास था डेवलप प्रोजेक्ट चार्टर। इसके इनिशिएशन में टोटल प्रोसेस थी दो, जिनमें से इन कंट्रोल था डेवलप प्रोजेक्ट चार्टर, इसका ताल्लुक इंटीग्रेशन से है, और दूसरा प्रोसेस वो स्टेक होल्डर वालों का था। प्लानिंग के अंदर टोटल प्रोसेस थे 24, लेकिन जो इन कंट्रोल था, जो इन सारों को कंट्रोल कर रहा था, वो था develop project management plan. Integration का प्रोसेस हमेशा इन कंट्रोल होता है, वो बाकी तेईस तेईस प्रोसेस को घुमा रहा था, उनको उनसे काम करवा रहा था। तो बाकी जो कुछ भी बन रहा था वो दरअसल उसका अर्क निकल के वो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान में ही जा रहा था। सारी बेस लाइनें भी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान में आ गई थी और सारे मैनेजमेंट प्लान भी इसी के अंदर आ गए थे। फिर जब हम एग्जीक्यूशन में गए तो हमारे पास दो प्रोसेस थी, 4.3 और 4.4, जिनमें से ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस था direct and manage project work, जो कि सनान में बताया कि ये वो प्रोसेस है जो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान को इंप्लीमेंट करने का बायस बनती है। असल काम ये करवाती है। कैसे करवाती है? क्या चीज है प्रोजेक्ट में जो एग्जीक्यूट होती है? वो होती हैं बेस लाइंस, स्कोप, स्केड्यूल और कॉस्ट की तीनों की बेस लाइनें ये एग्जीक्यूट करवाता है। बाकी जो मैनेजमेंट प्लान्स हैं उनमें तो सिर्फ इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं, हिदायत लिखी हुई हैं, काम कैसे करना है।
असल जो काम है, जो जो जिसके ऊपर काबिल अमल काम है, वो बेस लाइनों के अंदर लिखा हुआ है कि फला कौन सा काम किस तारीख को शुरू करना है, कितने पैसों में करना है, कितना काम कैसे करना है, वगैरह वगैरह। एक इसकी एसोसिएटेड प्रोसेस दूसरी भी है यहाँ पर, वो है मैनेज प्रोजेक्ट नॉलेज। जब हम प्रोजेक्ट पे काम कर रहे होते हैं तो हमें नई नई सूरत हाल से गुजरना पड़ता है और बहुत सी नई चीजें हम सीखते हैं। जो प्रोजेक्ट नॉलेज हम इधर से लर्न करते हैं वो हम रिकॉर्ड कर लेते हैं आइंदा के लिए। आइंदा इस प्रोजेक्ट के अंदर भी काबिल इस्तेमाल है और जब ये ख़त्म हो जाएगा तो ये फिर आइंदा आने वाले प्रोजेक्ट के लिए भी ये नॉलेज इस्तेमाल किया जा सकता है। फिर अब आ जाते हैं मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल के प्रोसेस ग्रुप के अंदर। यहाँ अगेन हमारे पास दो प्रोसेस हैं, दोनों प्रोसेस इक्वली इंपॉर्टेंट हैं। मैं इस पहले प्रोसेस को monitor and control project work को मैंने क्या कहा था, चीफ एनालिस्ट है ये। ये जितने कंट्रोल्स और मॉनिटर्स पड़े हुए हैं इर्द गिर्द मुख्तलिफ नॉलेज एरियाज के, ये उन सब का चीफ है। वो जो कुछ भी काम करते हैं वर्क परफॉर्मेंस डाटा को एनालाइज करके वो उस वर्क परफॉर्मेंस इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हैं। ये उन वर्क परफॉर्मेंस इंफॉर्मेशन को रिसीव करता है और उन सबको फर्दर कंसोलिडेट करके वर्क परफॉर्मेंस रिपोर्ट बनाने का जिम्मेदार है। तो ये काम जो है monitor and control project work का हो गया। जो परफॉर्म इंटीग्रेटेड चेंज कंट्रोल है, इसका क्या काम है? परफॉर्म इंटीग्रेटेड चेंज कंट्रोल का काम है कि चेंज रिक्वेस्ट कहीं से भी आए वो रिसीव ये करता है और उसके ऊपर फैसला ये देता है। चेंज रिक्वेस्ट एग्जीक्यूशन से भी जनरेट हो सकती है, इवन मैंने बताया था प्लानिंग से भी जनरेट हो सकती है। अगर हो सकता है स्कोप बेस्ड लाइन में कोई अमेंडमेंट करने की जरूरत पड़े तो स्कोप बेस्ड लाइन तो प्लानिंग के शुरू में ही प्लान हो जाती है, स्कोप कंप्लीट होता है। तो इवन स्केड्यूलिंग के स्केड्यूल प्लानिंग के दौरान या कॉस्ट प्लानिंग के दौरान अगर हमें जरूरत पड़े तो शायद हमें स्कोप बेस्ड लाइन को चेंज करना पड़े, तो उसकी भी चेंज रिक्वेस्ट आ सकती है। लेकिन ज्यादातर चेंज रिक्वेस्टें आपकी या तो एग्जीक्यूशन से और या फिर मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल ही से जनरेट होती हैं। तो जो मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल से चेंज रिक्वेस्टें आ रही हैं वो भी इधर ही आ रही हैं, जो इधर उधर से आ रही हैं वो भी इधर ही आ रही हैं, और ये प्रोसेस उसका जिम्मेदार है उनको प्रोसेस करने का। उसके बाद जब चलते हैं क्लोजिंग में, तो क्लोजिंग में एक ही प्रोसेस है, क्लोज प्रोजेक्ट और फेज, और उसकी कहानी मैं आपको बता चुका हूँ कि वो इंश्योर करता है कि सारी चीजें कंप्लीट हो गई हैं, सारे डिलीवरेबल हो गए हैं और सब मतलब क्लोजिंग सारी सेरेमनी सारी वो करता है। तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे जो सात की सात प्रोसेस हैं, they are in control, they are in control, ठीक है जी। और अगर देखा जाए तो पूरा प्रोजेक्ट हमें यहाँ होता हुआ नजर आता है, क्योंकि ये कंट्रोल कर रहा है ना, बाकी सारी प्रोसेस तो इसके मातहत काम कर रही हैं, तो आपको पूरा ही प्रोजेक्ट होता हुआ नजर आएगा, शुरू चार्टर से लेकर आखिर क्लोज होने तक।
एनीवेज जी, इस चैप्टर को अपने तौर पे आप पढ़ सकते हैं सनान खास तौर पे आप इसके अंदर चीजें तो बहुत ही काम की लिखी हुई हैं, मगर मैं वो सब कुछ डिस्कस नहीं कर सकता क्योंकि वो एक लंबी कहानी अलग से बन जाएगी। ये चार्ट है जिसके अंदर सारे के सारे जो साथ के साथ प्रोसेस हैं उनके सारे इनपुट्स, टूल्स एंड टेक्निक्स और आउटपुट्स ये सब के सब लिस्टेड हैं। अगर आप तैयारी करना चाहते हैं कि जी अच्छा इनको, तो ये हर हर नॉलेज एरिया में इस तरह का एक चार्ट मौजूद होगा। अगर ये सारे चार्ट आप प्रिंट करके एक दीवार पे लगा लें तो आपको 49 के 49 प्रोसेसेस एक जगह पे बने हुए नजर आ जाएंगे। तो आप अपनी तैयारी के दौरान जो है ना वो दीवार के ऊपर जाके चीजों को पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। एक ही जगह पे सफ़े पलटे बगैर आपको सारी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के सारे प्रोसेस और उसके सारे इनपुट, सारे आउटपुट, सारे टूल एक ही स्क्रीन पे नजर आ जाएंगे, एक ही दीवार पे नजर आ जाएंगे। ओके जी, मैं यहाँ से आगे चलूंगा क्योंकि ये चीजें मैं तफसील में नहीं जाना चाह रहा। ये आप पढ़ लेंगे ना सनान?
सर।
ये पहला जो प्रोसेस था वो प्रोजेक्ट चार्टर का डेवलप होना था, और मैं सिर्फ आपको यहाँ ये दिखाना चाहता हूँ कि जब हम ये एक मिनट जरा मुझे आने दें उधर। हाँ जी, ये ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये है प्रोसेस प्रोजेक्ट चार्टर का। अब आप जरा देखिए इनपुट में जो चीजें हैं उनकी कोई सेंस बनती है, क्या क्या चीजें हैं? चार चीजें हैं जी इनपुट में चार्टर बनाने के लिए। बिजनेस डॉक्यूमेंट जो कि आप जानते हैं बिजनेस केस है उसके अंदर, उसमें बेनिफिट मैनेजमेंट प्लान है, आप जानते हैं एग्रीमेंट को भी, और enterprise environmental factor organisation process asset तो तकरीबन हर जगह पे इनपुट जाता है। आउटपुट में देखें तो यहां से चार्टर निकलता है, और एक सब्सिडरी आउटपुट इसका ये है कि जब आप चार्टर बनाएंगे तो कुछ एजम्पशंस भी लेंगे, तो वो जो एजम्पशंस आपने ली हैं उनका एक लॉग बन जाएगा और वो रिकॉर्ड भी मेंटेन होना शुरू हो जाएगा। वो क्या टूल्स हैं जो चार्टर बनाते वक्त इस्तेमाल हुए? एक तो एक्सपर्ट जजमेंट हमने इस्तेमाल करनी है, और एक्सपर्ट जजमेंट क्या होती है? एक्सपर्ट जजमेंट प्रोजेक्ट मैनेजर की अपनी अकल, अपनी टीम के मशवरे, और इसके अलावा और किसी से भी वो पूछ सकता है। ये चार्टर बनाने में किसी से मदद मांगना चाहे, किसी एक्सपर्ट से, किसी से भी ये मशवरा ले सकता है, भले उसका ताल्लुक प्रोजेक्ट से हो या ना हो।
फॉर एग्जाम्पल मैं एक बहुत बड़े ऑथर को जानता हूँ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के, मैं उससे कोई मशवरा ले लेता हूँ, उसका प्रोजेक्ट से मेरे कोई ताल्लुक नहीं है, मैं उससे कहता हूँ कि अच्छा सर जब ये करें तो चार्टर में किस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए, वो मुझे कोई फॉर्मेट भेज दें। तो इस तरह से वो एक्सपर्ट जजमेंट जो है वो कहीं से भी ले सकते हैं। जो टूल्स इसने यहाँ इस्तेमाल करने हैं, लाजमी बात है कि जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको साथ शामिल करके या अपनी टीम के मेंबर जिन्होंने उसके साथ बैठ के ये काम करना है, अगर वो कोई लोग एक से ज़्यादा हैं उसके पास, तो उनकी मदद हासिल करेगा या स्टेक होल्डर्स को साथ मिलाएगा, डाटा गैदरिंग करेगा, उनके साथ बैठ के ब्रेनस्टॉर्मिंग करेगा। ब्रेनस्टॉर्मिंग का मतलब होता है कि क्रिएटिव एक्सरसाइज, मतलब आप आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हैं और लोगों को नई नई चीज़ें सोचने पे मजबूर करते हैं। और इसके अलावा फिर फोकस ग्रुप्स बना लिए जाते हैं। हम कहते हैं जी सारे लोग जो हैं वो छोटी छोटी टीमों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएं और फिर उन टीमों में आप डिस्कशन करते हैं, या फॉर दैट मैटर हम स्पेशलाइज्ड लोगों के जो एक तरह का काम करने वाले लोग हैं उनकी टीम बना लेते हैं, फिर उनसे उनके स्पेशलाइजेशन के हवाले से क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इंटरव्यूज इंडिविजुअल, अगर से कि किसी एक आदमी से मैंने कोई डाटा लेना है तो मैं उसका इंटरव्यू उनके साथ रख सकता हूँ और उनसे डिस्कशंस करता हूँ, क्वेश्चन आंसर करके उनसे इंफॉर्मेशन निकालता हूँ। इसके अलावा जो, जो अगला स्किल है वो है इंटरपर्सनल एंड टीम स्किल्स। इसमें लाजमी बात है जब हम ये कार्रवाइयाँ सारी कर रहे होंगे तो कहीं ना कहीं कुछ कंफ्लिक्ट मैनेजमेंट भी करनी पड़ेगी, मसाइल भी खड़े होंगे। आ, फिर लोगों को हमने फैसिलिटेट करना है। मिसाल के तौर पर जब मैं ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन कर रहा हूँ, जो काम कर रहा हूँ, तो मुझे लोगों को कुछ क्यू देनी होती है। अच्छा आप सोचें ना प्लीज़, इतना मैं इतने टाइम देता हूँ आपको, ये चीज़ ज़रा एक सोच के लेके आए या इसको डिस्कस करें और अपना रिजल्ट मुझसे बताएं, मेरे सामने पेश करें। तो ये फैसिलिटेशन होती है। इसी तरह मीटिंग मैनेज कैसे करनी है उसके बाकायदा कोई प्रॉपर तरीका होना चाहिए कि मिनट्स ऑफ मीटिंग होंगे, एजेंडा होगा, कितना टाइम मीटिंग का होगा, कितनी, ऐसा ना हो कि लंबी चौड़ी मीटिंग शुरू हो जाए, नेवर एंडिंग मीटिंग जो होती हैं, खाने भी आ रहे हैं, चाय भी आ रही है। Meeting should be limited to specific period of time. मतलब मेरे हिसाब से कोई मीटिंग ऐसी नहीं होनी चाहिए जो एक घंटे से ऊपर जाए। 45 minute is the enough time for any kind of meeting for that matter. खैर जी, वो मीटिंग्स हेल्ड की जाती हैं, उनके जो भी कोई अपने तरीकाकार है उसके मुताबिक, और एज अ रिजल्ट आखिर में प्रोजेक्ट चार्टर और अजम्पशन लॉग जो है ये इधर से आउटपुट होता है। इसके बाद ये दूसरा डायग्राम, ये हर प्रोसेस का आपको ये दो डायग्राम मिलेंगे, एक तो ये टेबल सा और उसके बाद ये डायग्राम। ये जो डायग्राम है ये उसी टेबल की ट्रांसलेशन है, लेकिन इसके अंदर जो चीज इनपुट हो रही है, मिसाल के तौर पे ये ये प्रोसेस है डेवलप प्रोजेक्ट चार्टर का। इसमें जनाब ये चीज, इस एरो से ये चीजें इनपुट आ रही हैं, बिजनेस डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं दोनों, इधर से एग्रीमेंट आ रहा है, इधर नीचे से एंटरप्राइज नॉन प्रोसेस एसेट्स आ रहे हैं, तो चारों चीजें आ गई ना। और इससे निकल क्या रहा है, इससे एजम्पशंस लॉग निकल रहे हैं जो कि प्रोजेक्ट के डॉक्यूमेंट्स में जा रहे हैं, और जो प्रोजेक्ट चार्टर है वो कहाँ कहाँ जाएगा, ये सारी जगह आप नोट कीजिए। मैं इसका बड़ा एक सिंपल सा फार्मूला बताता हूं। Project charter will be required to be present in creation of every management plan. मतलब रिक्वायरमेंट मैनेजमेंट प्लान, स्केड्यूल अपना scope management plan, schedule management plan, cost management, हर एक को चार्टर चाहिए। हर मैनेजमेंट प्लान बनाने के लिए चार्टर चाहिए। इसके अलावा जब हमने प्रोजेक्ट शुरू किया, चार्टर बनने के बाद पहला काम जो था इनिशिएशन के अंदर आपको याद है आइडेंटिफाई स्टेक होल्डर था, उसको तो बेचारे को कहीं से कुछ ना मिला। The only thing available at that point in time was charter. So identify stakeholder जब होता है उसको भी चार्टर चाहिए होता है। कहाँ है आइडेंटिफाई स्टेक होल्डर? ये है, आइडेंटिफाई स्टेक होल्डर को चार्टर चाहिए होता है। उसके बाद जब हम प्लानिंग के अंदर आ जाते हैं तो प्लानिंग में पहला काम जब हम स्कोप पे आते हैं, स्कोप मैनेजमेंट प्लान तो चलें वो तो मैनेजमेंट प्लान है, उसको तो चाहिए ही चाहिए चार्टर, लेकिन उसके बाद अभी जो बिल्कुल शुरू शुरू का वक्त है ना, अभी कुछ भी अवेलेबल नहीं है, स्कोप भी नहीं बना, तो हम पहले रिक्वायरमेंट जब डेवलप करने की कोशिश करते हैं तो भी हमें शुरू शुरू में चार्टर चाहिए। जब मैं डिफाइन स्कोप करता हूं तो भी मुझे चार्टर चाहिए। आप देख सकते हैं स्कोप मैनेजमेंट प्लान को भी चार्टर चाहिए, डिफाइन कलेक्ट रिक्वायरमेंट को भी चार्टर चाहिए और डिफाइन स्कोप को भी चाहिए, इन तीनों को चाहिए। ठीक है जी। तो in addition to all the management plan आपको एक तो स्टेक होल्डर को चाहिए, एक जनाब कलेक्ट रिक्वायरमेंट को चाहिए, एक डिफाइन स्कोप को चाहिए, और प्रोजेक्ट के जब मेन प्रोजेक्ट प्लान डेवलप होता है उसको और क्लोज को चाहिए। आखिर में जब क्लोजिंग हो रही है वहां भी चार्टर चाहिए। ये पांच जगह हैं और उसके अलावा बाकी आपके दस नॉलेज एरिया हैं, दस के ग्यारह, दस वो और एक प्रोजेक्ट प्लान इटसेल्फ। तो इन सबको चार्टर चाहिए। तो मतलब ये याद रखने वाली बात नहीं है, मैंने तो वैसे ही आपको एक्सप्लेन कर दिया, मगर ये, ये कोई जरूरी नहीं है कि आप इन चीजों का रटा लगाएं, लेकिन आपको बस अंदाजा होना चाहिए कि जहां भी प्रोजेक्ट कोई मैनेजमेंट प्लान बनेगा चार्टर इनपुट उसका लाजमी होगा और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान भी उसका इनपुट लाजमी होगा।
खैर जी, ये तफसीलात आप जरूर पढ़िएगा। इसमें चार्टर को एक्सप्लेन किया है, चार्टर क्या है, कैसे होता है, किसकी जिम्मेदारी है, जो मैं किसी हद तक बातें आपके साथ पहले कर ही चुका हूं। बिजनेस डॉक्यूमेंट क्या है, बिजनेस केस, उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, बिजनेस केस के अंदर क्या होता है, ये सब बातें यहाँ डिस्कस की गई हैं, लेकिन वो हमारे इस टॉपिक से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है स्केड्यूल के हवाले से, इसलिए मैं उसको नहीं डिस्कस कर रहा। इसी तरह एंटरप्राइज एनवायरमेंटल फैक्टर में से कौन सी चीज जो है वो चार्टर बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है, हमें कंसल्ट करनी है। प्रोसेस एसेट्स में से क्या क्या चीजें सूदमंद साबित हो सकती हैं इसके लिए। एक्सपर्ट जजमेंट क्या होती है, किस किस चीजों में आपको एक्सपर्ट जजमेंट चाहिए हो सकती है। डेटा गैदरिंग के टूल हैं, ब्रेनस्टॉर्मिंग, फोकस ग्रुप्स और इंटरव्यूज, और वो किस तरह से होती है, ब्रेनस्टॉर्मिंग कैसे हो रही है, फोकस ग्रुप्स कैसे काम कर रहे हैं, इंटरव्यूज कैसे हो रहे हैं। फिर पर्सनल और टीम स्किल्स में कंफ्लिक्ट मैनेजमेंट है, फैसिलिटेशन है, मीटिंग मैनेजमेंट है, फिर जो नॉर्मल मीटिंग्स हैं। ये जनाब आपके आउटपुट्स निकल है। चार्टर, चार्टर के अंदर क्या क्या चीजें होती हैं, चार्टर के कंटेंट में जब आप बनाएंगे चार्टर तो फॉर्मेट तो नहीं बताया, लेकिन उसने कहा कि यार कम से कम ये बातें उसके अंदर डिस्कस जरूर होनी चाहिए, ब्रीफली हो लेकिन प्रोजेक्ट का पर्पस भी बताओ, मेजरेबल प्रोजेक्ट के ऑब्जेक्टिव्स भी हों, हाई लेवल रिक्वायरमेंट्स भी हो, हाई लेवल प्रोजेक्ट की डिस्क्रिप्शन भी हो, मोटी मोटी बातें। ओवरऑल प्रोजेक्ट के रिस्क जो हैं, बहुत बारीकी में जाने की जरूरत नहीं है, मोटे मोटे रिस्क क्या हैं, आपके बड़े बड़े माइलस्टोन कौन से हैं, प्री अप्रूव्ड कोई फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं तो बता दें, की स्टेक होल्डर्स कौन है, वगैरह वगैरह, जो बातें यहाँ दी हुई हैं ये सब की सब चार्टर में इंक्लूड होनी चाहिए। फिर एजम्पशन लॉग है, उसमें कहाँ कहाँ क्या एजम्पशन लॉग में क्या क्या कुछ हो सकता है, ये वो है। फिर आप आ जाते हैं डेवलप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान के ऊपर, दूसरा प्रोसेस है ये। इस दूसरे प्रोसेस के अंदर ये हैं जी इसके इनपुट आउटपुट्स वगैरह। यहाँ पे हमें इनपुट में चार्टर चाहिए और एंटरप्राइज एनवायरमेंटल फैक्टर और प्रोसेस एसेट तो चाहिए ही चाहिए। और हमें, आपको याद होगा मैंने ये कहा था कि सारे मैनेजमेंट प्लान और सारी बेस लाइंस चाहिए। अब वो तो अगर मैं यहाँ लिखना शुरू करूं तो बहुत सारी चीजें इनपुट में आ जाएंगी। उसने आसानी पैदा कर दी, उसने कहा आउटपुट फ्रॉम अदर प्रोसेस, मतलब सारे मैनेजमेंट प्लान और सारी बेस लाइंस यहाँ पे इन हो जाएंगी। यहाँ पे भी हम एक्सपर्ट जजमेंट इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ पे भी डेटा गैदरिंग इस्तेमाल कर रहे हैं, वही चीजें हैं, सवाए यहाँ चेकलिस्ट एक एडिशनल चीज है। जब हम प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान डेवलप कर रहे हैं तो कुछ चेकलिस्टों का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी तरह जो इंटरपर्सनल स्किल्स हैं वो वही हैं, कंफ्लिक्ट मैनेजमेंट है, फैसिलिटेशन है, मीटिंग्स हैं, सब कुछ वही है जो आप पहले पढ़ चुके हैं। और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान यहाँ का आउटपुट है, और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान के अंदर क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। ये तो इसका वो फ्लो हो गया, ये प्रोजेक्ट प्लान पर चला गया आगे और आगे से फिर, क्योंकि ये सब जगहों पे जाता तो वो भी सब चीजें बनाने की जरूरत नहीं थी। ओके, ये उनको एक एक चीज को एक्सप्लेन किया हुआ है, एक्सपर्ट जजमेंट और ये वो जो भी चीजें हैं, चेकलिस्ट वगैरह, पर्सनल स्किल्स और ये आपकी मीटिंग्स हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीटिंग दी हुई हैं। फिर प्रोजेक्ट प्लान में ये जनाब यहाँ एक मिनट, यहाँ देखिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान के अंदर क्या क्या इंक्लूडेड है। सब्सिडरी मैनेजमेंट प्लान्स हैं जिसके अंदर स्कोप का है, रिक्वायरमेंट का है, स्केड्यूल का है, कॉस्ट का है, quality, resource, communication, risk, procurement, stakeholder, दस प्लान्स हैं ये। और ये तीन बेस लाइंस हैं, ये भी प्रोजेक्ट प्लान का हिस्सा है। ये तो मिनिमम चीजें हैं, इसके अलावा और क्या हो सकता है? एडिशनल जो चीजें हो सकती हैं उसमें चेंज मैनेजमेंट प्लान हो सकता है जो मैंने पहले दिन बयान किया था, कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट प्लान जिसमें वर्जन कंट्रोलिंग का तरीका दिया होता है, परफॉर्मेंस मेजरमेंट बेसलाइन क्या चीज है मुझे कोई बताएंगे? Performance measurement baseline is the consolidation of scope baseline, schedule baseline, cost baseline, बस और कुछ भी नहीं है। मतलब उन दोनों को इकट्ठा लिख दें तो ये परफॉर्मेंस मेजरमेंट बेसलाइन बन जाती है। प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल जो आपने स्कोप स्टेटमेंट बनाते हुए बनाई ये वो है। डेवलपमेंट अप्रोच ये भी स्कोप स्टेटमेंट के अंदर बनती है। और इसके अलावा अगर कोई मैनेजमेंट रिव्यूज वगैरह हैं वो, तो ये एक दो तीन चार पाँच छह आइटम उसने उसके अलावा ऑप्शनल कह दिए कि ये भी एडिशनल कंपोनेंट्स हो सकते हैं, ये अगर होंगे तो ये भी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान का हिस्सा होंगे। तो दस और तीन तेरह और छह आइटम, ये तकरीबन कोई अठारह उन्नीस उन्नीस आइटम बनते हैं जो ज्यादा से ज्यादा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान में हो सकते हैं। यहाँ पे उसने वो मैनेजमेंट रिव्यू नहीं दिखाया, बाकी उसने अठारह आइटम यहाँ पे लिखे हुए हैं। ये जो ये आपको लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर कॉलम नजर आ रहा है, ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान के इंग्रेडिएंट्स हैं, और राइट हैंड साइड के ऊपर जो आपको ये तैतीस आइटम नजर आ रहे हैं, thirty three items, they are the different project documents जो कि प्लानिंग के दौरान बनते हैं। इसमें हर नॉलेज एरिया के आइटम्स हैं, आर्टिफैक्ट्स हैं। मिसाल के तौर पे एक्टिविटी, ये स्केड्यूल में एक्टिविटीज लिस्ट बनती है, उसके एट्रीब्यूट बनते हैं, फिर जनाब ये और चीजें भी हैं। एजम्पशन लॉग आपको पता है वो उधर से ही बनना शुरू हो गया था, चार्टर से ही बनना शुरू हुआ है और उसमें अपडेशन हुए जा रही है। फिर जहां जहां एस्टिमेट लगते हैं, स्केड्यूल का एस्टिमेट, कॉस्ट का एस्टिमेट, रिसोर्स का एस्टिमेट, वहां से बेसिस ऑफ एस्टिमेट जनरेट हो रहे हैं। चेंज जहां जहां चेंज अप्रूव होने के बाद चेंज लॉग बनता है, और चेंज रिक्वेस्ट लॉग भी एक चीज होती है, चेंज लॉग अलग चीज होती है। कॉस्ट एस्टिमेट्स हैं, कॉस्ट के फोरकास्ट हैं, ड्यूरेशन के एस्टिमेट हैं, रिसोर्स के भी एस्टिमेट लिखे हुए हैं, इशू लॉग है, लेसन लर्नड है, जो कुछ भी बनेगा प्लानिंग के दौरान, this all is included here. This is the project document. Project document का जो डब्बा बनाते हैं वो दरअसल इन सब चीजों को हाउस करता है। तो ये आपको समझ आ गया कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान में क्या कुछ है और प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट में क्या कुछ है।
फिर आप आ जाइए 4.3 जो direct and manage project work है, जो एक्चुअल एग्जीक्यूशन है। इसके अंदर जो हमारे इनपुट्स हैं उनको देखते हैं। अब आप ये देखिए, मैं आपको ये बात बड़ी क्लियरली बताना चाहता हूँ कि जब प्लानिंग शुरू हो गई ना तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान तो बन गया। आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान जब एक दफा बन जाता है, भले वो मुकम्मल हालत में या नामुकम्मल हालत में है, this is going to be there in every process of planning, every process of execution, every process of monitoring and control and every process of closing. बिला तफर्रुक हर जगह के ऊपर आपको इनपुट में प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है जी। फिर चार्टर आपको मैंने बता दिया, जब भी मैनेजमेंट प्लान बनेगा आपको चार्टर मिलेगा ही मिलेगा। फिर enterprise environmental factor process asset, जहां पर भी देखें इनपुट हो रहे हैं, तकरीबन हर जगह पे मिलेंगे। ये वो चीजें हैं जिनमें अलग से रटा लगाने की कोई जरूरत नहीं है। आपको ये अंदाजा होना चाहिए कि यार ये तो होता ही है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान तो इनपुट होगा ही होगा, प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट तो इनपुट होंगे ही होंगे। अब वो अलग बात है कि प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट में से कौन कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट हैं जो इस प्रोसेस के लिए रिक्वायर्ड है, वो उसने लिस्ट कर दी हैं। लेकिन अदरवाइज जनरली अगर कहा जाए तो प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट हर जगह इनपुट होंगे, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान हर जगह इनपुट होगा, एंटरप्राइज एनवायरमेंटल फैक्टर हर जगह होगा, ऑर्गेनाइज प्रोसेस हर जगह होगा। यहाँ पे direct and manage project work में इनपुट्स में एक अजीब सी चीज है, ये लिखा हुआ है अप्रूव्ड चेंज रिक्वेस्ट। ये क्या चीज है और ये कहां से आता है, ये मुझे कोई समझा दे। क्या है? <clears throat> जी जनाब।
जी सर। जी सर मैं बताऊं ये सनान बताइए।
जी बता बता दें बता दें।
जी अप्रूव चेंज रिक्वेस्ट में किसी जगह से भी जो चेंज रिक्वेस्ट आई होगी वो जब परफॉर्म इंटीग्रिटी चेंज कंट्रोल से गुजर के अप्रूव्ड होगी उसके बाद इधर आ जाएगी। और जनरेट तो किसी जगह से भी हो सकती है, कंट्रोल के प्रोसेस से भी और कंट्रोल से भी, लेकिन गुजर के उधर से आएगी परफॉर्म इंटीग्रिटी चेंज कंट्रोल से।
बिल्कुल। अप्रूव तो अप्रूव हालत में तो वहीं से आएगी ना, और तो कहीं से नहीं आ सकती। अप्रूव तो उसी ने करनी है।
जी।
इसका मतलब है कि, कि जो आपका प्रोसेस है अपना monitor and control project work, sorry perform integrated change control, उससे जो चेंजेस अप्रूव हो जाती हैं वो यहाँ भेजी जाती हैं।
जी।
वैसे बाय दी वे मैं ये भी बता दूं कि एक कॉपी यहाँ भेजी जाती है, एक क्वालिटी कंट्रोल को भी भेजी जाती है।
सही।
राइट जी, ये बात क्लियर होगी सनान, समझ आई?
ठीक।
ये बात इंपॉर्टेंट थी।
यस सर।
फिर यहाँ पर भी एक्सपर्ट जजमेंट है।
लेकिन
जी जी।
चलो क्वालिटी कंट्रोल को जाती है आप कह रहे थे।
जी जी। उसकी वजह ये होती है कि क्वालिटी कंट्रोल ने अपने अपने कंट्रोल जो बनाने होते हैं, वो फिर उस, क्योंकि अप्रूव चेंज रिक्वेस्ट आई है तो वो फिर उसके हिसाब से अपने जो डिलीवरेबल को चेक कर रहा है क्वालिटी कंट्रोल वाला, वो उसको फिर मद्देनजर रखता है। अगर कोई चेंज रिक्वेस्ट हो गई है तो उसको उसको
ठीक सर। जी जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल ओके।
टूल्स एंड टेक्निक में जी यहाँ पर भी एक्सपर्ट जजमेंट है। अच्छा यहाँ पे फिर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है। ये मैंने शायद कुछ थोड़ा सा ज़िक्र आगे पहले किया था। देखिए जी, दो चार चीज़ें होती हैं। एक तो हो गए international standards guidelines project management के हवाले से। They are general they are market में हैं, मौजूद, दुनिया में मौजूद हैं। तो एनी बॉडी can use them और अच्छी बात है, अगर आप कोई स्टैंडर्ड फॉलो करते हैं, अगर आप PMBOK को फॉलो करते हैं, मगर ये कोई लाजमी नहीं है आपके ऊपर कि आप इनको इस्तेमाल करें। ये ये ऑप्शन है। जौन सा मर्ज़ी स्टैंडर्ड आप इस्तेमाल कर लें। स्टैंडर्ड इस्तेमाल करना अच्छा ही होता है, उससे फ़ायदा ही होता है। तो जनरली स्टैंडर्ड्स अच्छे होते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, क्या आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्या आपके हालात वाकयात हैं? ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वो जहाँ बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स वगैरह होते हैं, उनको शायद कभी महसूस होता हो कि यार प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का कोई तरीका कार नहीं है हमारे यहाँ। हम उसको स्टैंडर्डाइज ना कर दें। तो वो क्या करते हैं, वो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के स्टैंडर्ड्स को स्टडी करते हैं, मेथडोलॉजीज को स्टडी करते हैं और उनमें से पिक एंड चूज़ करते हैं कौन सी का स्टैंडर्ड उठाया जाए, कौन सी मेथडोलॉजी अपनी को मेथडोलॉजी टेलर करनी है वो बनाते हैं, या जो कोई भी तरीका कार वज़ा करते हैं कि चार्टर कैसे बनाया जाएगा, उसका फॉर्मेट क्या होगा, फलानी चीज़ कैसे की जाएगी, कौन किसको बताया करेगा, ये सारे प्रोसीजर्स बना के ऑर्गेनाइजेशन अपने बनाती है। इसको कहते हैं ऑर्गेनाइजेशन की मेथडोलॉजी। वो अपने सब कुछ बनाती है और वो अडॉप्ट कर देती है। इस पूरी चीज़ को कहते हैं प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सिस्टम। ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सिस्टम बनाना किसी प्रोजेक्ट मैनेजर के बस का रोग नहीं है, क्योंकि प्रोजेक्ट मैनेजर तो कोई एक प्रोजेक्ट कर रहा है, ये किसी ऐसे बंदे ने बनाने हैं जो पूरी ऑर्गेनाइजेशन का ठेकेदार हो, जो उस पूरी ऑर्गेनाइजेशन में सारे प्रोजेक्ट जो हो रहे हैं उनका हिसाब किताब रखता हो या कोई किसी तरह से उसका रोल वहाँ पे हो। तो वैसे तो ये मैनेजमेंट की ज़िम्मेदारी बनती है, लेकिन अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ऑफ़िस एग्जिस्ट करता हो तो इस तरह के असूल ज़वाबित वज़ा करने की ज़िम्मेदारी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ऑफ़िस को यूजुअली दे दी जाती है। और वो उसको लाजमी बात है, ब्लेसिंग होती है टॉप लेवल मैनेजमेंट की, और वो जो भी अप्रूव कर देते हैं उसको उसको वो फिर स्टैंडर्डाइज कर देते हैं कि जनाब हमारी ऑर्गेनाइजेशन में तो ये असूल चलेंगे।
देखिए, स्टैंडर्ड में और रेगुलेशन में फर्क है। जब एक ऑर्गेनाइजेशन कोई रेगुलेशन बना देती है और अडॉप्ट कर लेती है तो वो उनके लिए एक तरह से मस्ट हो जाती है। लेकिन जो स्टैंडर्ड्स होते हैं they are good to have. आप चाहें तो इस्तेमाल करें, चाहें तो ना करें, वो मैंडेटरी नहीं होते। लेकिन ऐसा बिल्कुल मुमकिन है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन हम PMBOK को फॉलो करेंगे और ये ये मेथडोलॉजी होगी हमारी। इसका मतलब है कि PMBOK को आप लोगों ने उसके स्टैंडर्ड को अडॉप्ट कर लिया, रेगुलेट कर लिया। आपने ये हुक्म सादिर फरमा दिया कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में PMBOK के मुताबिक ही काम होगा और हम ये वाली मेथडोलॉजी और ये वाला फॉर्मेट इस्तेमाल करेंगे। इन एडिशन टू PMBOK आप उसके अंदर और भी चीजें डाल सकते हैं। इससे वज़ा होता है आपका प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सिस्टम। सिस्टम की भी बात होगी। फिर आ जाता है project management information system. Integration जब काम करती है और किसी सिस्टम के तहत काम होता है तो कोई ऑटोमेटेड टूल्स की रिक्वायरमेंट है जिससे ये ट्रेस किया जा सके कौन सी चीज कहाँ चली गई, कौन सी कम्युनिकेशन हो गई, कौन सी चीज नहीं हुई। तो ये कोई सॉफ्टवेयर है जो हम इस्तेमाल करते हैं जिससे इन सब चीजों का रिकॉर्ड और हिसाब किताब, एक वर्क फ्लो सिस्टम है ये कंप्लीट किस्म का प्रोजेक्ट्स के लिए। मतलब इसका ये मतलब ना लिया जाए कि जी प्रोजेक्ट का प्रोजेक्ट का कोई सॉफ्टवेयर है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का। बेशक ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का सॉफ्टवेयर है, लेकिन जिस चीज को हम प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का सॉफ्टवेयर आमतौर पे समझते हैं वो दरअसल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का सॉफ्टवेयर नहीं है। एम एस प्रोजेक्ट, प्राइमावीरा, ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के सॉफ्टवेयर नहीं है। ये तो बुनियादी तौर पे स्केड्यूलिंग के सॉफ्टवेयर, ये प्रोजेक्ट स्केड्यूलिंग के सॉफ्टवेयर है। आप मुझे बताएं ना, आप क्या एमएस प्रोजेक्ट के ऊपर प्रोजेक्ट का चार्टर बना सकते हैं? उसमें कोई ऐसी चीज है जहां पे मैं अपना इशू लॉग लिख सकूं, जहां पे मैं नॉलेज बेस रख सकूं, जहां मैं अपनी फाइलें रख सकूं? ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। मुझे पूरा एक इंफॉर्मेशन सिस्टम चाहिए। तो in addition to that scheduling, वो तो चाहिए, स्केड्यूलिंग तो बेहद जरूरत है, लेकिन इन एडिशन टू that हमें कोई वर्क फ्लो सिस्टम चाहिए, कोई प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम चाहिए। तो यूं समझ लीजिए कि वैल्यू एडेड किस्म का सॉफ्टवेयर है जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन बना सकती है अपने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सिस्टम को अप्लाई करने के लिए, एक ऑटोमेटेड मैकेनिज्म। इसको कहते हैं प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। इसके अलावा मैं एक और कॉन्सेप्ट की तरफ भी आ जाऊं। मैंने आपसे एक बात की थी कि जो भी कोई मैनेजमेंट प्लान होता है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान, ये मरहून मिन्नत होता है किसी गाइडलाइन का या इंस्ट्रक्शंस का। मतलब गाइडलाइन कहना चाहिए या हुक्म कहना चाहिए।
उसे कहते हैं गवर्नेंस। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान के लिए मुझे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट गवर्नेंस मैकेनिज्म चाहिए। गवर्नेंस मैकेनिज्म मुझे मैंडेटरी कंडीशंस देता है कि भाई तूने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान है, इन इन चीजों को ऐसे ऐसे करो। Specific instructions which are mandatory to us. So whatever has been told to you in the governance structure, you are supposed to abide by it. जो चीज नहीं बताई गई उसको जैसे मर्जी करें, लेकिन ये जो आपके ऊपर पाबंदी लगा दी जाती है जब गवर्नेंस मैकेनिज्म में जो इंस्ट्रक्शन मिलती हैं, वो हर सूरत में आपने उनकी पाबंदी करनी है। ये जो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का गवर्नेंस स्ट्रक्चर आता कहाँ से? ये अखज होता है प्रोग्राम। अगर प्रोग्राम के नीचे आप आ रहे हैं, ये प्रोग्राम मैनेजमेंट का गवर्नेंस स्ट्रक्चर होगा जिससे प्रोग्राम मैनेजमेंट प्लान बना होगा, उससे अखज होगा प्रोजेक्ट गवर्नेंस स्ट्रक्चर। प्रोग्राम का लिए प्रोग्राम का आया होगा पोर्टफोलियो से या ऊपर से कहीं से आया होगा। ये सब कुछ निकलता है दरअसल ऑर्गेनाइजेशन का गवर्नेंस मैकेनिज्म होता है। ऑर्गेनाइजेशनल गवर्नेंस के नीचे तमाम छोटी गवर्नेंसेज आती हैं। ये तो मैंने आपको पोर्टफोलियो, प्रोग्राम और प्रोजेक्ट के हवाले से बात की। आपके जो डिपार्टमेंट्स हैं, जो भी ऑर्गेनाइजेशन की गवर्नेंस स्ट्रक्चर है, वो आपके डिपार्टमेंट्स उसको इनहेरिट करते हैं और वो हर डिपार्टमेंट उस गवर्नेंस स्ट्रक्चर को ट्रांसलेट करता है कि मेरे डिपार्टमेंट में ये कैसे चलेगा। जो ऊपर से इंस्ट्रक्शंस आई हुई हैं वो फिर उस गवर्नेंस स्ट्रक्चर को एक्सपैंड करता है अपनी डिपार्टमेंट में। फिर डिपार्टमेंट में एक टीम है, वो वो जो डिपार्टमेंट का गवर्नेंस स्ट्रक्चर है वो उसको टीम की गवर्नेंस के लिए इस्तेमाल करता है। इसी तरह प्रोजेक्ट में हमने कहा कि हर लेवल से ऊपर उसकी गवर्नेंस होती है और वो अशद ज़रूरी होती है प्रोजेक्ट उसका मैनेजमेंट प्लान बनाने के लिए। प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट की गवर्नेंस प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान में हमें मददगार साबित होती है और उसमें ऐसी हिदायत जो ऊपर से आई हों अबाउट एनीथिंग, स्केड्यूल के बारे में, कॉस्ट के बारे में, कोई और लिमिटेशन, ये चीज ऐसे नहीं कर सकते, ऐसे करनी है वगैरह वगैरह। ये गवर्नेंस है क्या? मिसाल के तौर पे हमारा मुल्क जो है इसकी गवर्नेंस है, इन्होंने जनाब एक कानून बनाया, एक कानून पास करती है कैबिनेट या, और वो कहते हैं कि जनाब आज के बाद कोई बंदा जो है सीट बेल्ट पहने बगैर गाड़ी नहीं चला सकता। कानून बना दिया ना आपने। अब ये एक गवर्नेंस, अब कानून बनाना काफी नहीं है, इस कानून का इतलाक होना भी जरूरी है। इसका मतलब है कि गवर्नमेंट ने ये हुक्म पास कर दिया कि सीट बेल्ट पहने बगैर कोई बंदा गाड़ी नहीं चला सकता, ये गवर्नेंस है।
अब इस गवर्नेंस पे जब तक पकड़ धकड़ नहीं होगी, चेकिंग नहीं होगी, तो ये हुक्म हवा में ही तहलील होकर रह जाएगा। जैसा कि इस वक्त आप देख रहे हैं, जो हमारी गवर्नमेंट का हाल है वो एग्जैक्टली ये है। वो कहते हैं ना, जिसे कहते हैं कि गवर्नमेंट की रिट नहीं है। वो रिट ना होने का मतलब ये कि और ये हम पकड़ लेंगे, हम उल्टा कर देंगे और कुछ भी नहीं कर सकते, हम यहाँ पे जलसा नहीं होने देंगे, वो जलसा भी हो जाता है, वो कहते हैं दफा हो जाओ तुम लोग। तो ये है कि there is no governance, this is called bad governance. और अगर जो आप कहते हैं वो करवाने की ताकत रखते हैं, this is good governance. पहले तो कवानीन आप सही बनाएं, फिर कवानीन का इतलाक सही करें, उस पर सही पकड़ धकड़ करें और सही सजाएं भी दें। पूरा सिस्टम स्मूथ होना जरूरी है। कानून भी सही बना हो, कानून को इंप्लीमेंट करने की स्पिरिट भी हो, चेक करने वाली पुलिस भी ठीक हो और सजा देने वाला जज भी ठीक हो, तब कहीं जाके ये गवर्नेंस मुकम्मल होती है। ये है गुड गवर्नेंस नेशनल लेवल पे। लेकिन एक ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे भी गवर्नेंस है। बात यह है कि सीईओ की रिट ही ना हो, वो कहता हो मैं उल्टा लटका दूंगा, कोई किसी को उल्टा ही नहीं लटका सकता हो, तो ये तो कोई बात ना हुई। तो जो भी स्ट्रेटजी होती है उसके मुताबिक एक गवर्नेंस स्ट्रक्चर जो बनता है वो गवर्नेंस नीचे तक ट्रांसमिट होती है और तमाम डिपार्टमेंट्स के हेड इस बात के जिम्मेदार हैं कि जो अहकामात उस गवर्नेंस स्ट्रक्चर में टॉप से आए हैं उनको नीचे की तरफ ट्रांसलेट किया जाए, फर्दर डिटेल किया जाए, तफसील में उनको बयान किया जाए, ताकि नीचे तक वो चीज ट्रांसमिट हो और उसको इंश्योर किया जा सके कि ये चीज इसके ऊपर अमल होता है। ऐसी ऑर्गेनाइजेशन कहलाती है गुड गवर्नेंस। और जहां ऐसा ना हो पा रहा हो, this is called bad governance. तो हम तो मुल्क हमारा जैसा भी हो, लेकिन हम अपने इदारों को तो बैड गवर्नेंस में नहीं ले जा सकते। गवर्नमेंट के इदारे हैं बैड गवर्नेंस में, ऑलमोस्ट सारे ही हैं, तकरीबन सौ फीसद इदारे गवर्नमेंट के बैड गवर्नेंस में। लेकिन अगर आप प्राइवेट सेक्टर में देखें, वहां आपको अगर बहुत ज्यादा आला गुड गवर्नेंस नजर नहीं आती तो गुड गवर्नेंस के करीब करीब जरूर नजर आते हैं, क्योंकि उनका माल लगा हुआ है, उनको अपने माल का दर्द भी होता है। एक दुकानदार जो है वो नुकसान के लिए तो नहीं करेगा काम, वो लुटाता तो नहीं फिरेगा अपने पैसे। ये तो गवर्नमेंट में ही करके हमारे में इतना जिगरा आता है कि हम अपना पैसा भी लुटा रहे होते हैं, क्योंकि अपना तो होता नहीं है, गवर्नमेंट का होता है, तो वहां लुट डाली हुई होती है। तो यहाँ पे आप ये बात समझ लीजिए कि गुड गवर्नेंस इदारों में भी होती है, हुकूमतों में भी होती है। तो जितना स्ट्रक्चर बड़ा हो, लेकिन जितने बड़े स्ट्रक्चर होते जाते हैं उतना ऑटोक्रेसी ज्यादा आती जाती है। गवर्नमेंट्स में यूजुअली ऑटोक्रेसी बहुत ज्यादा, ऑटोक्रेसी नहीं ब्यूरोक्रेसी आ जाती है। ब्यूरोक्रेसी का मतलब है कि unnecessary check and balance system, अननेसेसरी वो इसलिए हो जाता है, वैसे तो चेक एंड बैलेंस सिस्टम इसलिए बनाया जाता है कि ज़्यादा लोग चेक करें, गलती कहीं ना हो, लेकिन जितने ज़्यादा आप वो लेवल्स रखते हैं चेक करने के, उतनी अफसरशाही बढ़ जाती है। हर कोई थाम बन के बैठ जाता है उस लेवल के ऊपर, मैं तो नहीं पास, मैं मैं इस फ़ाइल को पास नहीं होने दूँगा। मुझे वो नखरा शुरू कर देता है कि मैं तो मुझे मेरे नखरे भी पूरे करो। जबकि ये उसका फ़र्ज़ बनता है कि उस फ़ाइल को चेक करके थ्रू करें। अगर गलत है तो बताए, नहीं गलत है तो आगे जाने दे। वो उसके ऊपर सांप बन के बैठ जाए अच्छा ये तो मेरे पास फंसी हुई है फ़ाइल अच्छा मुझे जरा तुम इतनी रिश्वत दो ना, फिर तुम्हारी फ़ाइल निकालता हूँ। तो वो जो गैर ज़रूरी चीज़ों में उसे फंसा के बैठ जाता खैर जी तो मेरा पॉइंट यहाँ पे यही था कि गुड गवर्नेंस क्या होती। तो वो जो मैंने गुड गवर्नेंस का ज़िक्र इसलिए किया कि वो जब हमने कहा था कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान बनता है तो हमने उस वक्त ज़िक्र किया था कि कोई गवर्नेंस स्ट्रक्चर होता है और वो पाबंदी होती है जिसके तहत प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान उन गवर्नेंस की शराइत पे पूरा उतरना उसके लिए लाजमी होता है। फिर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सिस्टम भी मैंने आपको समझा दिया, मैंने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन भी समझा दिया। मेरा ख्याल है कि अभी ये थ्योरी आपको काफ़ी क्लियर होगी। खैर, जो direct and manage project work से आउटपुट्स निकल रहे हैं, उसमें आप देखते हैं डिलीवरेबल, ये वही चीज़ें जो आपको मैंने दिखाई हुई हैं। Direct and manage project work से डिलीवरेबल निकलते हैं जो कि कहाँ जाते हैं? Monitor and control project work में जाते हैं, सॉरी हाँ, मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल में जाते हैं, जहाँ पर डिलीवरेबल पहले क्वालिटी कंट्रोल के पास जाता है, वहाँ से वेरीफाई होकर निकलता है, फिर वैलिडेट स्कोप के पास जाता है और वहाँ से एक्सेप्ट होकर निकलता है। ये डिलीवरेबल का सफ़र है। वर्क परफॉर्मेंस डेटा यहाँ से निकलता है, कहाँ जाता है? ये हर कंट्रोल हम और मॉनिटर के पास जाता है और वहाँ जाकर इसका कंपैरिजन किया जाता है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान के साथ, इसका एनालिसिस किया जाता है और एनालाइज्ड रिजल्ट का नाम होता है वर्क परफॉर्मेंस इंफॉर्मेशन। वो सारे मॉनिटर्स एंड कंट्रोल जो है वो ये सारा कुछ जमा करवा देते हैं monitor and control project work को, जो इनको कंसोलिडेट करके वर्क परफॉर्मेंस रिपोर्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। तीसरी चीज है issue log. Issue log minor चीज है कि अगर कोई इश्यूज होंगे, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इशू होगा तो इशू को कहीं रजिस्टर करना होगा, इशू एस्केलेशन प्रोसीजर बन, बनते हैं। चेंज रिक्वेस्टें जो एग्जीक्यूशन से पैदा हो रही हैं, चेंज रिक्वेस्ट तो आपको पता ही है कहाँ जाती है, परफॉर्म इंटीग्रेटेड चेंज कंट्रोल में जाती है, मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल में, और वो जिम्मेदार होता है कि उन चेंज रिक्वेस्टों का कोई हल निकाले। इसके अलावा जो जो चेंज रिक्वेस्टें अप्रूव होके आती हैं, वो देखें अप्रूव चेंज रिक्वेस्ट, उसके मुताबिक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान भी अमेंड होता रहता है, अपडेट कर दिया जाता है, प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट भी अपडेट कर दिए जाते हैं, और उसकी रोशनी में अगर ऑर्गेनाइजेशनल प्रोसेस एसेट्स में कोई चीजें लेसन लर्न वगैरह अपडेट करने की जरूरत है वो भी अपडेट हो जाता है। तो for all practical purposes direct and manage project work is completely addressed. इसी तरह अगर आप इसको ये देखना चाहते हैं कि ये चीजें कौन सी कहाँ से आ रही हैं और कहाँ कहाँ जा रही हैं, इसमें और कोई ज्यादा चीज इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें ये इंपॉर्टेंट है कि वर्क परफॉर्मेंस डेटा वर्क परफॉर्मेंस डेटा कहाँ कहाँ जा रहा है। ये आप देख सकते हैं, ये जितने एरो नीचे की तरफ जा रहे हैं ये वर्क परफॉर्मेंस डेटा है। और अगर आप गौर करें यहाँ सारे मॉनिटर्स कंट्रोल्स आपको मिलेंगे। देखें वैलिडेट स्कोप है, कंट्रोल स्कोप है, कंट्रोल स्केड्यूल है, कंट्रोल कॉस्ट है, कंट्रोल क्वालिटी है, फिर जनाब कंट्रोल क्या है, ये रिसोर्सेज हैं, फिर मॉनिटर कम्युनिकेशन है, मॉनिटर रिस्क है, कंट्रोल प्रोक्योरमेंट्स हैं और मॉनिटर स्टेक होल्डर एंगेजमेंट। सारे मॉनिटर एंड कंट्रोल उसने दे दिए। मतलब work performance data goes to all of them and all of them process that and convert it into work performance information. और यहाँ से फिर इंफॉर्मेशन निकलती हैं और किसको जाती हैं, monitor and control project work को चली जाती हैं, जहाँ पे वो इन सबको कन्वर्ट कर देता है वर्क परफॉर्मेंस रिपोर्ट। फिर जनाब इधर से और क्या निकल रहा है, इधर से जनाब डिलीवरेबल निकल रहा है। Deliverable project management, manage project knowledge. Manage project knowledge को इसलिए डिलीवरेबल भेजा जाता है ताकि वो उससे कोई लेसन लर्न करके कहीं कोई नया सबक सीखना है तो वो उधर लिख ले। चेंज रिक्वेस्ट जो होती है वो तो इंटीग्रेट को जाती है, वो तो मसला ही कोई नहीं है। डिलीवरेबल भी इंटीग्रेशन को जाती है। फिर डिलीवरेबल जो है कंट्रोल क्वालिटी के लिए जाती है, वहां से वेरीफाई होती है, फिर उसके आगे वैलिडेट स्कोप को जाती है। यहाँ क्या चीजें हैं जी, यहाँ से जनाब प्रोजेक्ट प्लान जब अपडेट होता है तो प्रोजेक्ट प्लान के अंदर जाके अपडेट हो जाता है। इशू लॉग और बाकी जो भी चीजें बनती हैं वो जाके प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट में अपडेट हो जाती हैं, और जो लेसन लर्न वगैरह हैं ऑर्गेनाइजेशन एसेट्स वो एंटरप्राइज को चले जाते हैं। तो ये सब चीजें यहाँ पे आपको नजर आ रही हैं और समझ आ रही हैं।
सर इधर एक क्वेश्चन है।
जी जी
जी सर, ये जो मैनेज प्रोजेक्ट नॉलेज है, इस प्रोसेस का क्या फ़ायदा जब वो ओपीए अपडेट है, जैसा ये मैनेज प्रोजेक्ट जो नॉलेज है ना 4.4, इसका क्या फ़ायदा जब वो ओपीए अपडेट है ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस एसेट, तो उसमें हिस्टोरिकल डाटा भी आ गया, लेसन लर्न भी आ गए, कोई रिकॉर्ड भी आ गया, सारा कुछ तो उधर आ जाता है, तो फिर ये अलग से प्रोसेस का क्या फ़ायदा है?
हाँ जी, ये सर इन्होंने अभी बनाया है और इसमें इन्होंने ये चीज कवर की है। इन्होंने कहा है कि दिस इज नॉट नॉलेज जो होता है ना, ये अपना लेसन लर्न वगैरह होते हैं, वो सारा नॉलेज नहीं होता, वो सारा नॉलेज नहीं होता। मैनेज प्रोजेक्ट नॉलेज असल में जो सिखाई का अमल होता है, जो नॉलेज की जनरेशन होती है, वो काम जब हो रहा होता है उस वक्त होती है। लेसन लर्न तो हम बाद में बनाते हैं। वो कहता है कि दो किस्म का नॉलेज होता है, एक होता है टेसिट नॉलेज और एक होता है एक्सप्लिसिट नॉलेज। ये जनरेट जब हो रहा होता है, मतलब जब हम नॉलेज हमारे सामने ज़हूर पजीर होता है, तब हम सीखते हैं।
उसके बाद तो हम उसका खुलासा कर देते हैं ना। जब हम सीख रहे होते हैं तो उस वक्त जो कुछ एक्सप्लिसिट नॉलेज वो होता है जिसको देखा जाए और उसको नोट किया जा सके, जिसको जिसको बयान किया जा सकता है, वो एक्सप्लिसिट नॉलेज होता है।
हम्म।
हम उसको किताबों की शक्ल में, असूलों की शक्ल में कुछ लिख सकते हैं और आगे ट्रांसमिट कर सकते हैं। टैसिट नॉलेज एक ऐसा नॉलेज है जो कि बयान नहीं किया जा सकता, लिखा नहीं जा सकता, लेकिन गैर मरई तौर पे आपको जैसे कहते हैं ना, मुझे अकल आ गई है, मैनू समझ आ गई है। अब आपसे कहते कि भाई क्या समझ आई है, आप उसको बयान नहीं कर सकते।
हम्म।
मैं इसको बताऊं, ये बड़ी मजेदार चीज है टैसिट नॉलेज। मिसाल के तौर पे पुराने जमाने में वो कहते थे कि जी जो उसातिज़ा हैं उनकी कदर किया करो, उनके पाँव धो के पियो, उनकी खिदमत करो, उनके घर की सफाई करो। वो क्या क्या मतलब था उसका भाई? क्या मतलब नौकर हैं आप जो उनके घर की सफाई करें? और उनके उसका मकसद एक ही था कि अपने उस्ताद की सोहबत में ज्यादा से ज्यादा देर रहो, दिन रात उसकी हर हरकत पे नजर रखो, और वो बातें जो वो आपको सिखा नहीं सकता, बता नहीं सकता, वो उसके हरकत और सकनात से जाहिर होंगी।
हम्म।
आप एक अच्छे काबिल स्टूडेंट की तरह उसकी नकल करते रहें, जैसे वो करता है आप भी वही हरकतें करें, आप में वो आदतें सरायत कर जाएंगी।
हम्म।
ये है टैसिट नॉलेज, ठीक है जी।
सही।
और इसको अगर सीखना हो तो इसका एक और तरीका होता है।
सही।
मॉडर्न लैंग्वेज में अगर आप बात करना चाहें, एक मॉडर्न लैंग्वेज में एक टूल है जिसे कहते हैं job shadowing.
Job shadowing.
Job shadowing, एक आदमी कोई काम कर रहा है और आपको उसका काम सीखना है या समझना है कि वो क्या कर रहा है, तो उसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप उसकी नकल करनी शुरू कर दें। वो जो काम कर रहा है आप भी वही काम करते जाएं उसके पीछे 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 पीछे, उसकी नकल करते जाएं, शेडो करते जाएं, उसको साए की तरह उसका पीछा करते जाएं, तो आपको उसका पूरा प्रोसेस समझ आ जाएगा।
हम्म।
लॉजिक समझ आए ना आए, प्रोसेस समझ आ जाएगा कि ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है। और वो उससे पूछे शायद वो बयान भी नहीं कर सकता, वो उसे कहेंगे यार इसको सिखा दो, वो शायद आपको सिखा भी नहीं सकता।
हम्म। सही।
लेकिन जब आप उसकी नकल मारते जाएंगे तो आप उसका टैसिट नॉलेज सीखते जाएंगे। दूसरी बात,
वो उसके लाशऊर में होगा ना, उसके लाशऊर में होता है, वो बता नहीं सकता, लेकिन उसके प्री प्लान होता है उसके ज़हन में ना, प्लान्ड हो गया होता है।
लाश जी हाँ, और ये लाशऊर से लाशऊर में आ रहा है, ये शऊर से शऊर में नहीं आ रहा, ये लाशऊर से लाशऊर में आ रहा है, ये नॉलेज जो है।
सही, बिल्कुल सही।
अच्छा, इसका एक और तरीका होता है, उसे कहते हैं reverse job shadowing. Reverse job shadowing का मतलब है उस बंदे ने जिन स्टेप्स के थ्रू ये काम किया, तुम उल्टे स्टेप्स के थ्रू ये काम करो, उल्टा करो। मतलब उसने आपको गिनती सुनाई one two three four five six, आप उसको उल्टी पढ़ के सुनाए।
हम्म।
ये उसका अगला स्टेज है, ये महारत का स्टेज है कि आप उसके काम को आगे से पीछे से समझ गए हैं मुकम्मल तौर पे। ठीक है जी?
हम्म।
तो ये है जी टैसिट नॉलेज। वो कहते हैं कि टैसिट नॉलेज को बड़े लोगों ने कोशिश की कि उसको एक्सप्लिसिट नॉलेज में कन्वर्ट कर दिया जाए, उसको लिख दिया जाए और लोग उसे सबक हासिल करें और लोगों ने लिखा भी। लेकिन इसमें एक बड़ी कमी रह जाती है। आपने जो होता हुआ देखा है, आप उस्ताद के साथ बैठे थे, एक बंदा आया, उसने एक सवाल किया, उसने एक जवाब दे दिया, ये बात तो लिखी जा सकती है, लेकिन उस उस्ताद के इल्म का जो जखीरा है उससे और जो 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 सवाल किए जा सकते हैं और उनके जो वो जवाब दे सकता है वो तो सब के सब नहीं आए यहाँ पर।
जी।
मतलब जो मुख्तलिफ पॉसिबिलिटीज थी उसकी अकल की, उसकी दानिश की, वो तो कैप्चर नहीं हुई। ये तो एक एग्जाम्पल कैप्चर हुई है। टैसिट नॉलेज वो है कि आप उसके इल्म का कैप्सूल उसके सर से निकाल के अपने सर में रखें।
जी।
आप बयान नहीं कर सकते कि मैंने क्या सीखा हुआ है, मगर आप में वही अक्ल दानिश आ जाए, वही शमा आपके दिमाग में रोशन हो जाए। ये है टैसिट नॉलेज। ये शमा से शमा जलती है, ये पता नहीं होता मैंने क्या सीखा है और कैसे सीखा है, मगर अकल आ जाती है। ठीक है जी?
हम्म।
तो एक्सप्लिसिट नॉलेज वो है और वो है।
सही।
अब नॉलेज को लेसन लर्न या ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस एसेट से अलग करके समझे। ऑर्गेनाइजेशनल प्रोसेस एक बेजान किस्म की चीज है। कागजात मैंने रख दिए, अलमारियों में लगा दिए, कंप्यूटर की हार्ड डिस्क में रख दिए।
हम्म।
अब नॉलेज एक बेजान चीज नहीं है, नॉलेज एक जानदार चीज है। अब नॉलेज को हम कहीं प्रॉपर आर्काइविंग सिस्टम बनाएंगे कि कहाँ रखा जाए, कैसे इसको स्टोर किया जाए, बंदों की अकलों में रखा जाए या कंप्यूटरों में रखा जाए, कैसे रखा जाए, तो वो फिर हम बाद में सोचते हैं, ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस एसेट के हवाले करते हैं।
हम्म।
इसको कहते हैं नॉलेज मैनेजमेंट। इसको डाटा मैनेजमेंट नहीं कहते, इसको कहते हैं नॉलेज मैनेजमेंट।
सही। हम्म।
बस ये वो फर्क था जिसकी वजह से इन्होंने इस प्रोसेस को जन्म दिया, manage project knowledge.
सही।
I hope ये बात समझ आई हो।
सही, जबरदस्त। जी। अल्हम्दुलिल्लाह समझ आ गई बिल्कुल।
अच्छा जी, नॉलेज मैनेजमेंट के अंदर आ, आ, हम क्या करते हैं, हमें प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान चाहिए, प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स चाहिए, डिलीवरेबल्स चाहिए। आप देखिए ना, डिलीवरेबल को मैंने करना तो कुछ नहीं है, मैंने सिर्फ उसको देखना है और फिर उससे हमने कोई चीज जनरेट करनी है, एंटरप्राइज एनवायरमेंटल सेक्टर और प्रोसेस एसेट्स। अब मेरे पास टूल्स क्या हैं? एक्सपर्ट जजमेंट तो हम पहले से इस्तेमाल करते आ रहे हैं, उसका तो हमें मसला कोई नहीं है। नॉलेज मैनेजमेंट का तरीके आपको आने चाहिए, इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट के तरीके आपको आने चाहिए, इंटरपर्सनल और टीम स्किल्स आने चाहिए जिसके अंदर आप एक्टिव लिसनिंग जानते हो।
आप facilitation, leadership, networking, political awareness, इन सब चीजों से वाकिफ हो। मतलब अच्छे खासे दानिशमंद होना चाहिए आपको ये चीजें सीखने के लिए। नतीजतन आप कुछ लेसन लर्न रजिस्टर में रिकॉर्ड करेंगे, कुछ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान के अपडेट्स में डालेंगे, कुछ चीजें प्रोसेस एसेट्स में जाएंगी। इस तरीके से अप्रोप्रिएट जगह पे उस नॉलेज को इनकैप्सुलेट कर लिया जाएगा। और ये उसने उसको दिखाया कि जनाब आपने ये चीजें जो आउटपुट करें प्रोसेस एसेट्स तो एंटरप्राइज को चली जाएंगी, लेसन्स लर्नड आपके प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स में चले जाएंगे और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान के जो अपडेट हैं वो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान में जाके अपडेट हो जाएंगे। ये जनाब आपका प्रोजेक्ट नॉलेज हो गया। तो एग्जीक्यूशन का काम हो गया खत्म। फिर अब चलते हैं हम अपने मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल की तरफ। मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल में दो प्रोसेस हैं, दोनों अपनी जगह पे बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस हैं। एक का नाम है monitor and control project work, ये वाला monitor and control project work जो है ये क्या करता है, इसको भी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान चाहिए, इसको प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स में बहुत सारी चीजें चाहिए। मिसाल के तौर पे assumption log, basis of estimate, सारे कॉस्ट के, इसके, उसके सारे चाहिए। कॉस्ट का फोरकास्ट, इशू लॉग, बल्कि यहाँ स्केड्यूल का भी फोरकास्ट चाहिए, issue log, lesson learned, milestone list, quality reports, risk register, risk report, ये सब कुछ इसे चाहिए। और वर्क परफॉर्मेंस इंफॉर्मेशन जो कि वेरियस कंट्रोल्स, मॉनिटर्स और कंट्रोल्स हैं दूसरे नॉलेज एरियाज के, वो जो जो एनालिसिस कर रहे हैं उस एनालिसिस का रिजल्ट आ रहा है वर्क परफॉर्मेंस इंफॉर्मेशन की सूरत में, वो चाहिए ताकि वो वर्क परफॉर्मेंस रिपोर्ट बना सके। एग्रीमेंट्स चाहिए, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो हुए हैं, एंटरप्राइज नॉन फैक्टर और प्रोसेस एसेट चाहिए। ये यहाँ एक तो एक्सपर्ट जजमेंट इस्तेमाल करेगा और इसका बहुत बड़ा काम है डाटा एनालिसिस। मुख्तलिफ भांत भांत के एनालिसिस करेगा, अल्टरनेटिव एनालिसिस करेगा, कॉस्ट बेनिफिट का एनालिसिस करेगा, अर्न्ड वैल्यू का एनालिसिस करेगा, root cause analysis, trend analysis, variance analysis. ये मैं आपको तकरीबन कुछ चीजें यहाँ से बता चुका हूँ। तो ये सारे एनालिसिस करेगा, डिसीजन मेकिंग भी करेगा, मीटिंग भी करेगा। नतीजतन ये वर्क परफॉर्मेंस रिपोर्ट कन्वर्ट करेगा। और अगर कोई समझता है कि चेंज रिक्वेस्ट भी बनती है तो वो भी कर सकता है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान को और प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स को अपडेट कर सकता है। फिर जनाब आखिरी हमारा प्रोसेस आ जाता है परफॉर्म इंटीग्रेटेड चेंज कंट्रोल, और वो आपको पता ही है कि वो चेंज रिक्वेस्ट को प्रोसेस करने का अमल है, ये आ गया।
परफॉर्म इंटीग्रेटेड चेंज कंट्रोल और इसका जो प्रोसेस है, इसके अंदर वही प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान है जिसके अंदर चेंज अब देखिए ना, ये चेंज मैनेजमेंट की बात हो रही है ना इंटीग्रेटेड चेंज कंट्रोल तो यहाँ वो चेंज मैनेजमेंट प्लान और कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट प्लान का इस्तेमाल यहाँ आएगा, क्योंकि वो जो वर्जन कंट्रोलिंग करनी है कि जी पहले ये था प्लान अब इसका नया वर्जन बन गया तो उसका इस्तेमाल यहाँ आएगा। और तीनों बेस लाइंस भी यहाँ इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चेंज तो होती ही बेस लाइंस के अंदर है तो जो बेस लाइन अपनी हद से बाहर निकले उसको हमें चेंज करना पड़ेगा। प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स हैं, उसमें सारे बेसिस ऑफ एस्टिमेट चाहिए, कॉस्ट का, टाइम का और रिसोर्सेज का। रिक्वायरमेंट्स की ट्रेसेबिलिटी मैट्रिक्स है कि इस चेंज को लाने से रिक्वायरमेंट्स पे क्या फर्क पड़ेगा। रिस्क की रिपोर्ट, वर्क परफॉर्मेंस रिपोर्ट जो है, ये जो हमने अभी बनाई थी ना पिछले स्टेप के अंदर, वो वर्क परफॉर्मेंस रिपोर्ट की एक कॉपी यहाँ पर भी आती है। और चेंज रिक्वेस्टें जो हैं वो यहाँ पे सारी की सारी जहाँ कहीं से भी चेंज रिक्वेस्ट जनरेट होगी वो यहाँ आएगी। और एंटरप्राइज एनवायरमेंटल फैक्टर प्रोसेस तो हमें पता है हर जगह जाते हैं। यहाँ पे हमने क्या करना है, चेंज रिक्वेस्ट के हवाले से हम एक्सपर्ट जजमेंट इस्तेमाल करेंगे, चेंज कंट्रोल के टूल्स इस्तेमाल करेंगे, डेटा एनालिसिस के लिए हम अल्टरनेटिव एनालिसिस और कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करेंगे, डिसीजन मेकिंग के लिए हम मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करते हैं, वोटिंग करते हैं, ऑटोक्रेटिक डिसीजन मेकिंग होती है, मल्टी क्राइटेरिया डिसीजन एनालिसिस होता है और मीटिंग्स वगैरह। अप्रूव अप्रूव चेंज रिक्वेस्टें जो होंगी वो यहाँ से निकलेंगी और वो चली जाएंगी, आपको पता ही है एग्जीक्यूशन में, direct and manage project work को जो फिर आपको पता ही है वहाँ आपने देखा था, और फिर उसके साथ वो उसके ऊपर फिर चीज़ों को अमेंड करते हैं। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान और प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स अमेंड हो जाएंगे। डिसीजन मेकिंग कई जगहों पे आपको मिलेगा, तो डिसीजन मेकिंग में आपको पहले भी शायद इधर आया था कहीं पर, डिसीजन मेकिंग में वो तरीके बताता है कि किस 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 तरीके के साथ हम वो ये वोटिंग वगैरह कर सकते हैं। ये आप इनको पढ़ेंगे तो आपको वो सब चेंज कंट्रोल टूल्स कौन से हैं, आइडेंटिफाई चेंज को करें, डॉक्यूमेंट करें change, decide on changes, track changes, ये चेंज कंट्रोल टूल को ये सब कुछ करना चाहिए। अल्टरनेटिव एनालिसिस है, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस है। ये देखिए वो कहते हैं कि अगर तो फैसला डिसीजन मेकिंग, अगर तो फैसला मेजोरिटी से करना है तो आप वोटिंग करा लें। वोटिंग के फिर कई तरीके हैं। यूनानिमस, यूनानिमस का मतलब ये होता है कि तमाम लोग हाँ करेंगे तो हाँ माना जाएगा, मतलब जितने भी मेंबर हैं वोटिंग करने वाले सबका मुत्तफिक सौ फीसद होना जरूरी है, इसको कहते हैं यूनानिमस डिसीजन। सारे लोगों को मतलब अगर वो इत्तेफाक नहीं कर रहे तो फिर दोबारा बैठ जाएं मीटिंग में और एक दूसरे को समझाएं, और जब तक सारे लोग एक कॉमन सोल्यूशन के ऊपर एग्री नहीं करते बात आगे नहीं बढ़े, इसे कहते हैं यूनानिमस डिसीजन। दूसरा होता है मेजॉरिटी डिसीजन, कि ज्यादा लोग जिस जिसमें जिस हक में होंगे वो बात मानी जाएगी, बाकियों को इग्नोर कर दिया जाएगा। तीसरा होता है प्लूरैलिटी, कि अगर दो राय के अलावा कोई तीसरी राय भी है तो फिर जिसमें ज्यादा वोट होंगे वो वाली राय मानी जाएगी। मतलब मेजॉरिटी में तो ये था कि पचास फीसद से ज्यादा जो वोट लेगा वो विन करेगा, लेकिन प्लूरैलिटी में चूंकि राय दो नहीं रही, दो से ज्यादा हो गई हैं, तीन हो गई हैं, चार हो गई हैं, तो फिर जौन सी राय को ज्यादा वोट मिलेंगे, भले वो दस फीसद तीस फीसद ही क्यों ना हो, लेकिन वो पचास फीसद से तो कम है, लेकिन फिर भी वो बाकियों में सबसे ज्यादा है, तो इसको कहते हैं प्लूरैलिटी। फिर ऑटोक्रेटिक डिसीजन मेकिंग होती है, जहां पे एक ही बंदा फैसला कर रहा होता है, किसी से पूछता भी नहीं है। फिर मल्टी क्राइटेरिया डिसीजन एनालिसिस होता है, जिसके अंदर आप बहुत इंट्रिकेटली डिसीजन को देख रहे होते हैं, डिसीजन में मुख्तलिफ चीजों को मुख्तलिफ नंबर दे रहे होते हैं, फिर उनको डिफरेंट वेटेज दे रहे होते हैं, फिर उन वेटेजेस के हिसाब से एक फार्मूला बना के आप उसको मेजर करते हैं और उसके बाद कहते हैं नहीं जी इतना स्कोर हुआ, उस स्कोर के हिसाब से, जिसे कहते हैं multi criteria decision analysis. Change control board meeting के बारे में मैंने आपको थोड़ा सा जिक्र किया था कि चेंज कंट्रोल बोर्ड हो सकता है, चेंज कंट्रोल मीटिंग होल्ड करेगा चेंज कंट्रोल बोर्ड और वहां पे वो फैसले लेगा, ये वो चीज है। फिर जनाब आखिर प्रोसेस हमारा है क्लोज प्रोजेक्ट और फेस, और इसके अंदर हम जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ हमने क्लोज करना है सारा कुछ, प्रोजेक्ट चार्टर यहाँ चाहिए, प्रोजेक्ट मैन प्लान भी चाहिए, प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स भी चाहिए, एक्सेप्टेड डिलीवरेबल भी चाहिए, बिजनेस डॉक्यूमेंट भी चाहिए क्योंकि हम क्लोज कर रहे हैं, एग्रीमेंट जो इनिशियल था वो भी चाहिए, प्रोक्योरमेंट के सारे डॉक्यूमेंट चाहिए, जो भी आपने कॉन्ट्रैक्ट किए ना लोगों के साथ सबलेट किया हुआ है वो डॉक्यूमेंट सारे कंप्लीट चाहिए, प्रोसेस एसेट्स भी चाहिए। यहाँ पे हम एक्सपर्ट जजमेंट का इस्तेमाल करते हैं, जो भी कुछ हुआ हुआ है इसका थॉरो एनालिसिस, डॉक्यूमेंट्स का analysis, regression analysis, trend analysis, variance analysis, सब चीजों से हम साबित करते हैं कि सब कुछ मौजूद है और मुकम्मल है। मीटिंग्स भी होती हैं यहाँ पर। आखिर में प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स को अपडेट कर दिया जाता है, फाइनल प्रोडक्ट कस्टमर को दे दी जाती है, फाइनल रिपोर्ट जमा करा देते हैं और बाकी चीजें ऑर्गेनाइजेशनल प्रोसेस एसेट में जमा करा दी जाती हैं। And that's how you come to the end of the practically speaking integration is the whole project, क्योंकि वो इंचार्ज जो है सारी चीजों का, तो आपको इन सात प्रोसेसेस में आपको ऐसा लगा कि जैसे पूरा प्रोजेक्ट ही हो गया। ये इंटीग्रेशन का कमाल है। तो ये जनाब हमारा इंटीग्रेशन का प्रोसेस हमने कंप्लीट कर लिया। ऑल्दो मैं ये जानता हूं कि बहुत सी चीजें यहाँ पे लिखी हुई हैं जो मैं आपको पढ़ के नहीं सुना पा रहा, लेकिन ये चीजें फिर पढ़ना आपका काम है। जैसे मैंने सनान आपको कहा कि आपने पहले तीन चैप्टर पढ़ने हैं, तो वैसे आपने पूरी किताब पढ़नी है। ऑल्दो मैं मानता हूं कि आपका एग्जाम स्केड्यूलिंग का है, लेकिन आपको सारी किताब का पता होना चाहिए, आपको PMP का पूरा नॉलेज होना चाहिए। ये मतलब एक्सपेक्टेड है आपसे कि आपको PMP का पूरा नॉलेज होगा।
राइट जी, हम चलते हैं स्कोप की तरफ और देखते हैं हम स्कोप को क्विक क्विकली इसको थोड़ा रन थ्रू देते हैं ताकि फिर अगली क्लास से हम प्योरली स्केड्यूल के हवाले से बातचीत कर सकें और ये जो पिछला बैकग्राउंड है नॉलेज ये सारे का सारा एक साइड पे हो जाए। <clears throat> ओके जी, ये आपको स्कोप नजर आना शुरू हो गया।
जी सर, आगे स्लाइड।
जी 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 सर आ गया।
अभी।
अच्छा जी, प्रोजेक्ट स्कोप मैनेजमेंट, ये स्केड्यूल से पहले, अब ये आपको पता ही है स्कोप वैसे ही बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। स्कोप का अपना बेस लाइन है, स्केड्यूल का अपना बेस लाइन है, कॉस्ट का अपना बेस लाइन है, ये तीन बेस लाइनें तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और फिर रिक्वायरमेंट्स भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें रिक्वायरमेंट की एस्टिमेशन हुई होती है और वो भी हमारे लिए बड़ी इंस्ट्रूमेंटल है आपके जो स्केड्यूल के लिए और कॉस्ट के लिए रिक्वायरमेंट बड़ा मैटर करती है, तो वो रिक्वायरमेंट का ताल्लुक उससे बन जाता है। खैर एनीवे, स्कोप में क्या करना है मैं बयान करता हूं। इसमें हमारे पास छह प्रोसेस हैं। पहले तो स्कोप मैनेजमेंट प्लान है, प्लान स्कोप मैनेजमेंट। इसमें दरअसल ये वो वाहिद प्लेस है जहां पे एक नहीं दो मैनेजमेंट प्लान बनते हैं, क्योंकि यहाँ दो दुकानें खुली हुई हैं, एक है रिक्वायरमेंट्स की और एक है स्कोप की, दो अलग अलग चीजें हैं। रिक्वायरमेंट्स का अलग खाबा है, मेरा मतलब है कस्टमर एक रिक्वायरमेंट बताता है, अगले दिन आके चेंज कर लेता है, तो रिक्वायरमेंट्स की चेंज रिक्वेस्ट वाला मसला बन जाता है। तो इसलिए रिक्वायरमेंट्स को स्कोप में केटर नहीं किया जा सकता। रिक्वायरमेंट्स की मैनेजमेंट अलहदा है और स्कोप की मैनेजमेंट अलहदा है। कलेक्ट रिक्वायरमेंट्स में जो हम डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं, पहले तो हमें हमारे पास नेचुरली हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट मौजूद है, उसमें लिखा हुआ है क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, हमारे पास बिजनेस केस मौजूद है जिसमें जस्टिफाई किया हुआ है क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या कुछ करना है। लेकिन उसके बावजूद ये प्रोजेक्ट मैनेजर की जिम्मेदारी है कि वो इंश्योर करे कि आया कि जो चीजें उसे दी गई हैं, जो उसको बिजनेस केस वगैरह दिया गया है, क्या वो वैलिड है। और ये एक दफा चेक नहीं करना प्रोजेक्ट मैनेजर ने, ये throughout the life of the project वो देखता रहेगा। और जो ही उसे महसूस हो कि अब ये बिजनेस केस या इसकी स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट वैलिड नहीं रही, तो फौरन फौरी तौर पे उसको अपने प्रोजेक्ट स्पॉन्सर या प्रोजेक्ट जब पोर्टफोलियो मैनेजर के नोटिस में लाना होगा कि सर जी ये गड़बड़ हो गई है, कुछ मसला है।
ये ऐसी दो चीजें हैं जिसके ऊपर फौरी तौर पे प्रोजेक्ट को बंद करने का हुक्म दिया जा सकता है, इसलिए इसको हल्का नहीं लेना। हमारे यहाँ प्रॉब्लम बड़ी अजीब है। हमारे यहाँ ये कि प्रोजेक्ट चल रहा है, किसी को उसके अलिफ और बे का नहीं पता, प्रोजेक्ट फीजिबल है नहीं है, भाड़ में जाए, मुल्क के नुकसान में प्रोजेक्ट हो रहे हैं, हो करने दो, होता रहेगा, कोई बात नहीं है, हो जाता है। अजीब ड्रामेबाजियां हमने लगाई हुई हैं। मतलब ये है कि अगर एक चीज हमारे मुल्क के फायदे में नहीं है तो वो ये मुल्क क्यों कर रहे हैं वो प्रोजेक्ट? क्या तकलीफ है हमें, वो हम क्यों काम कर रहे हैं जो हमारे फायदे में नहीं है? मेरा मतलब है आपके मुल्क का मकसद क्या है? यही एक ऐसा सवाल है जिसके ऊपर अक्सर लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है कि हाँ यार ये मुल्क हमारा क्या है, क्या नाम है हमारे मुल्क का, इसका मकसद क्या था। मेरा मतलब है आपको अपना विजन नहीं पता। हमारे सियासतदानों को, हमारे प्राइम मिनिस्टर को, हमारे सदर पाकिस्तान को, पूरे पाकिस्तान में आइन बना के बैठे हुए हैं, उसकी तोप ऊपर रखी हुई है, आइन को चूम चूम के थक जाएंगे, इनको ये पता नहीं चलेगा पाकिस्तान क्यों बनाया गया था और किस चीज के का ख्याल रखना है पाकिस्तान को मेंटेन करने के लिए। जिसको ये ना पता हो आइन को क्या सर पे रखे, आइन किस काम की चीज है, क्या बकवास है ये। मतलब आप जरा सोचिए, एक ऑर्गेनाइजेशन जो है उसका स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव ही नहीं उसे पता हमने क्या करना है, क्या चीज बनानी है, किधर को जाना है, वो कहाँ जाएंगे? कभी इधर टक्कर मारेंगे, कभी उधर टक्कर मारेंगे। और दूसरी बात, एक बात ध्यान में रखिए, जो मर्जी हो जाए, ऑर्गेनाइजेशन का मकसद, ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव मुकदम है, आपके जाती मकासिद कोई अहमियत नहीं रखते। हमारे यहां क्या होता है कि जाती मकासिद मुकदम है, मुल्क ऐसी की तैसी में बढ़े, वो उसकी कोई अहमियत नहीं है। तो मेरा मतलब है हमने तो रेसिपी टू डिजास्टर वैसे ही उठाई हुई है अपने सर के ऊपर, और हमारे इदारों की तबाही की भी यही वजह है। Nobody is sincere with the इदारा। भाई आप एक प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे हो, आप जरा ना लेना इंटरेस्ट, वो आपको दो दिनों में किक मार के बाहर निकालते हैं। और यहां एक आदमी चोरी कर रहा है, जो करप्शन के इल्जामात हैं, उसको आप निकाल देते हैं, अदालतें उसको फिर दोबारा वापस रीइंस्टेट कर देती हैं। मेरा मतलब है कोई हद होती है, कोई इंतहा होती है किसी चीज की। यहाँ आप एक बंदा फारिग नहीं कर सकते गवर्नमेंट में से। ये है हमारे
सर मॉनिटरिंग एंड कंट्रोलिंग के प्रोसेस स्ट्रांग नहीं है ना। <laughs> मॉनिटरिंग एंड कंट्रोलिंग नहीं है उसके या,
सर, मैं तो कहता हूँ कि असूल ही नहीं है हमारे, असूल ही नहीं है, हमारा विजन नहीं है, मिशन नहीं है, स्ट्रेटजी नहीं है, हमारी तो आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है।
हम्म,
मेरा मतलब है आप मुझे एक बात बता दें, आपके मुल्क का विजन क्या है?
हम्म।
मुझे किसी बड़े सियासतदान से पूछ के बता दें कि यार पाकिस्तान क्यों बनाया गया था, क्या है ये, मतलब तुम किस टारगेट को के पीछे भाग रहे हो? हर कोई एक नई साइंस बनानी शुरू कर देता है, डेढ़ इंच की मस्जिद बना के चल पड़ता है।
हम्म।
वो जो कायदे आजम के जमाने में जो बातें हुई थी, जो कहते कायदे आजम पाकिस्तान का मतलब क्या, वो कितने गया? वेयर is that ला इलाहा इल्लल्लाह, वे कहाँ गया वो?
हम्म। हम्म।
क्या हम वो वो पाकिस्तान है ये हमारा? कभी सेकुलर बन जाता है पाकिस्तान, कभी वो क्या कहते हैं वो एनलाइटेंड लाइटन वो मॉडरेशन के ऊपर आ जाता है। मेरा मतलब है तुफ है इस जमाने के ऊपर कि हमें अपने किबला ही नहीं पता किधर है। खैर, ऑर्गेनाइजेशंस में ऐसा होना डिजास्टर की निशानी है।
हम्म।
तो मैं अभी मुल्क के हिसाब से तो नहीं, ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से बात करता हूँ। तो हमें हमारे हमें अपने स्ट्रेटेजिक विजन का, मिशन का, स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव का क्लियर पता होना चाहिए। और याद रहे कि इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो काम भी किया जाएगा वो वो शर्तिया लाजमी तौर पे ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटजी की अलाइनमेंट में किया जाएगा। ऐसा कोई काम हो ही नहीं सकता कि वो स्ट्रेटजी से आउट हो जाए। अगर कोई काम स्ट्रेटजी से आउट है या बिजनेस केस से आउट है तो वो काम फौरी तौर पे खत्म कर देना चाहिए, उसको फौरन पता चलना चाहिए और वो काम कंटिन्यू नहीं होना चाहिए। यही बात मैंने आपसे की कि अगर आपका प्रोजेक्ट फीजिबल भी था, उसकी स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट ठीक भी थी शुरू में, और बाद में जाके कहीं आपको पता चलता है कि अब नहीं रही, तो इसका मतलब है कि अब जो एक पैसा भी इस प्रोजेक्ट पे लगेगा वो हराम जाएगा। तो फौरी तौर पे उस प्रोजेक्ट को बंद करना इसलिए जरूरी हो जाता है। तो अब एक तो ये बात, ये चीज चेक कैसे करते हैं? ये चेक करते हैं हम कॉन्टिन्यूस मॉनिटरिंग से। ये देखते रहते हैं कि अच्छा, और किसकी मॉनिटरिंग हम देखते हैं स्टेक होल्डर्स को। स्टेक होल्डर वो कहते हैं ना, वो क्या कहते हैं जी, उर्फ जुबान खल्क को नकारा खुदा समझो। तो ये स्टेक होल्डर हमारी जुबान खल्क है। इस जुबान खल्क को सुने और उससे देखें कि क्या नेट रिजल्ट निकलता है। इस एनालिसिस करने के बाद आप कहें ओ हो हम तो बड़े गलत जा रहे हैं, उसके हिसाब से एडजस्टमेंट अप्लाई करें। तो प्लान स्कोप मैनेजमेंट में हम रिक्वायरमेंट मैनेजमेंट प्लान भी बनाते हैं और स्कोप मैनेजमेंट प्लान भी बनाते हैं। रिक्वायरमेंट इसलिए कि जब हम स्टेक होल्डर से रिक्वायरमेंट लेंगे, वो अपनी रिक्वायरमेंट देंगे, उन रिक्वायरमेंट में फिर वो तब्दीलियां करेंगे, उनका सारा हिसाब किताब, तो उसका पूरा निजाम जो चेंज कंट्रोल का है वो रिक्वायरमेंट्स का अलग होगा।
इसलिए रिक्वायरमेंट मैनेजमेंट प्लान अलग बनाया जाता है। और रिक्वायरमेंट क्या डिटरमिन करती है? बुनियादी तौर पे रिक्वायरमेंट्स डिटरमिन करती हैं प्रोडक्ट ऑफ द प्रोजेक्ट. जब रिक्वायरमेंट्स आप कहते हैं हाँ ये सब जायज रिक्वायरमेंट्स हैं, तो वो रिक्वायरमेंट्स डिफाइन करेंगी प्रोडक्ट ऑफ द प्रोजेक्ट को। ठीक है, जब रिक्वायरमेंट्स डिफाइन हो जाती हैं, प्रॉपरली कलेक्ट हो जाती हैं, फिर हम डिफाइन स्कोप करते हैं। स्कोप के अंदर दो पार्ट है, एक है प्रोडक्ट का स्कोप और एक है प्रोजेक्ट का स्कोप। प्रोडक्ट का स्कोप जो है वो ये है कि जो रिक्वायरमेंट्स कंफर्म हो गई हैं वो डिफाइन करेंगी कि प्रोडक्ट क्या होगा, प्रोडक्ट की क्या स्पेसिफिकेशंस होंगी, प्रोडक्ट की शक्ल क्या होगी, मतलब उसकी specifications of the product is the product scope. मतलब क्या बनाना है, ये मेरा प्रोडक्ट स्कोप है। अगला सवाल ये पैदा होता है कि जब ये कंफर्म हो जाए कि ये बनाना है, यही कंफर्म हो गया है, तो अगला सवाल पैदा होता है what is the scope of my project, मतलब कैसे बनाना है, what is my method of attack, क्या तरीक़ाकार इस्तेमाल करूंगा ताकि ये चीज बन जाए जो कि बनाने को दी जा रही है। तो यहां पे मुझे देखना पड़ेगा कि अच्छा ये मुझे कुर्सी बनाने को कह रहा है और मुझे समझ आ गई है कुर्सी इतनी लंबी चौड़ी, इतनी लेंथ इसका, इतनी सारी उसकी स्पेक्स मुझे समझ आ गई हैं। I am very clear about the product now, product का स्कोप क्लियर है, तो प्रोजेक्ट का स्कोप अब बनाना है। तो मैं कहूंगा अच्छा ये कुर्सी कैसे बना सकता हूं मैं मैं कहूंगा अच्छा एक तो तरीका ये है कि मैं खुद कुर्सी बनाऊं, दूसरा तरीका है मैं एक बंदे को रखूं जो माहिर हो और उससे कुर्सी बनवाऊं, तीसरा तरीका ये है कि मैं बाजार में एक ठेकेदार को ये कुर्सी बनाने को दे दूं, और चौथा तरीका ये है कि मैं बाजार से बनी बनाई ये कुर्सी खरीद के ले आऊं। So I have got many options available. Out of these many options, इसको कहते हैं आइडेंटिफिकेशन ऑफ वेरियस अल्टरनेटिव्स। इन अल्टरनेटिव्स का फिर हमें कंपैरिजन करना होता है, इनके प्रोज एंड कॉन्स निकालने होते हैं, एंड then इस एनालिसिस के नतीजे में हम ये फाइंड करते हैं which is the best option. उस ऑप्शन का कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस भी देखते हैं और इससे पता चलता है कि सबसे ज्यादा सूदमंद कौन सी अप्रोच है जिसमें कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस हमारा बेस्ट आ रहा है, मतलब कम खर्च बाला नशीं, सोल्यूशन भी जबरदस्त और पैसे भी कम लग रहे हैं, जितने पैसे लग रहे हैं फायदा उससे ज्यादा हो रहा है। खैर आपने फर्ज करें इन सारी अप्रोचेज में से एक अप्रोच सिलेक्ट कर ली, आपने कहा जी ये तरीका है जिससे मैं ऐसा करूंगा, मैं एक बंदे को कॉन्ट्रैक्ट दूंगा, वो इस कुर्सी को बनाएगा, मैं उसको चेक करूंगा और फिर अप्रूव करेंगे इसको। ये हमने अप्रोच सिलेक्ट कर ली। अब अगला सवाल ये पैदा होता है कि अप्रोच तो आपने सिलेक्ट कर ली, आप इस काम को करने के लिए कितने मरहलों में बांटेंगे और हर मरहले का टारगेट क्या होगा। मिसाल के तौर पे पहला मरहला कॉन्ट्रैक्ट का अवार्ड करना, दूसरा मरहला कुर्सी का इस हद तक बन जाना, तीसरा मरहला कुर्सी का मुकम्मल बन जाना, चौथा मरहला कुर्सी का अप्रूव होना। सो, मतलब आप उन मरहलों में उसको सफ़र को तय करने की के लिए प्लान करेंगे और उसके बाद आ, उसके हिसाब से आप उस चीज़ को चेक करना शुरू करेंगे। तो मतलब डिफाइन स्कोप में मैंने बयान कर दिया, क्या बयान कर दिया, मैंने अपनी अप्रोच बयान कर दी, मैंने अल्टरनेटिव्स बयान कर दिए, मैंने अप्रोच बयान कर दी, मैंने लाइफ साइकिल प्रोडक्ट तो डिफाइन किया ही किया, मैंने उसका लाइफ साइकिल बयान कर दिया, उसकी फेजेस बयान कर दी, हर फ़ेज़ में क्या चीज़ निकलनी है वो बयान कर दी, मैंने उसका एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया बयान कर दिया। मतलब इतना काम करने के बाद कम आज कम किबला मेरा सीधा हो गया हुआ है, अब मोटा मोटा प्लान मेरा बन गया है, अब मैं इस प्लान को अगले स्टेप में जाऊँगा, वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर में डिवाइड करूँगा कि इस अप्रोच के तहत अब इसका ब्रेकडाउन क्या बनता है। मजीद तोड़ फोड़ करूँगा कि अच्छा इसको कुर्सी को बनाने के लिए फलानी लकड़ी कहाँ से आनी है, फलानी चीज कहाँ से, वो जहाँ जहाँ से जो भी हिसाब किताब करना है वो। तो इसको कहते हैं वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर बनाना, और ये हम वर्क पैकेज तक इसको खोलते हैं। और इतना काम करने के बाद हमारा स्कोप का प्लानिंग का काम मुकम्मल हो जाता है और यहाँ हम इसको बेस लाइन कर लेते हैं। बेस लाइन कर लिया तो उसके अंदर base line scope base line includes three things. एक तो जो स्कोप स्टेटमेंट बनाई थी वो उसका पार्ट होती है, एक जो डब्ल्यू बी एस बनाया आपने वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर वो उसका पार्ट होता है, और तीसरा ये जो आपने वर्क पैकेजेस बनाए थे जिसको कहते हैं वर्क डब्ल्यू बी एस dictionary, मतलब वर्क डब्ल्यू बी एस में सबसे निचले लेवल पे जो वर्क पैकेजेस हैं, lowest level of the W B S, उसकी अगर लिस्ट बना ली जाए उसको कहते हैं डब्ल्यू बी एस डिक्शनरी, वो वर्क पैकेजेस की लिस्ट होती है। तो ये तीन चीजें जब बन जाती हैं तो हम कहते हैं बस ये ठीक हो गया, इसको यहाँ फ्रीज कर दो, ये हो गया। अब इसकी बुनियाद के ऊपर बाकी चीजें प्लान होंगी, स्केड्यूल, कॉस्ट, रिसोर्सेज। तो फिर ये इधर से कहानी हम आगे चलते हैं। स्केड्यूल में जाते हैं तो हम एक्टिविटी इस वर्क पैकेजेस को मजीद तोड़ के एक्टिविटीज बनाएँगे, फिर एक्टिविटीज का असेसमेंट करेंगे, उनकी एस्टिमेशन करेंगे, उनकी सीक्वेंसिंग करेंगे, वगैरह वगैरह वगैरह। अल्टीमेटली उसका स्केड्यूल बनेगा, वो बेस लाइन हो जाएगा। इसी तरह इन्हीं एक्टिविटीज की हम कॉस्ट एस्टिमेशन करेंगे, बजटिंग करेंगे, फिर उसकी कॉस्ट बेस लाइन बन जाएगी। और ये कार्रवाइयों करने के दौरान हम रिसोर्स को भी एस्टिमेट करेंगे और वो एस्टिमेट जो है वो कॉस्ट एस्टिमेट और स्केड्यूल एस्टिमेट के साथ मिलके उसका इम्पैक्ट बनेगा और हमारे स्केड्यूल में उसका इम्पैक्ट बिल्ड होगा। This is how the things are. ये तो चार चीजें हो गई आपकी स्कोप की शुरू में, और बाकी जो दो नीचे चीजें हैं वो आपको पता चल ही गया होगा, वैलिडेट स्कोप और कंट्रोल स्कोप, ये दोनों चीजें मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल में होती हैं। अभी मैंने आपसे जिक्र किया प्रोडक्ट का स्कोप और प्रोजेक्ट का स्कोप। प्रोडक्ट का स्कोप क्या था?
प्रोडक्ट का स्कोप क्या था कि क्या क्या चीजें उस प्रोडक्ट में होनी चाहिए, उसको कैसे चेक करेंगे, कौन सा एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया होगा। तो जो एंड प्रोडक्ट आपकी बननी है उसको फाइनल एक्सेप्टेंस टेस्टिंग की जाती है, कहाँ की जाती है? वैलिडेट स्कोप में। उससे पहले क्वालिटी वाली का चेक हो चुका होना चाहिए। क्वालिटी तो हम नहीं पढ़ रहे अभी, लेकिन क्वालिटी का कंट्रोल हो चुका होना चाहिए और आपकी वेरीफाइड डिलीवरेबल आ चुकी होनी चाहिए। तो आखिरी टेस्ट ये होता है कि वैलिडेट स्कोप कर लो, और अगर वैलिडेट भी हो जाए तो वो एक्सेप्टेड हो गया, मतलब वो एक्सेप्टेंस टेस्टिंग हो गई उसकी। ये तो है प्रोडक्ट स्कोप। प्रोजेक्ट का स्कोप जो है वो चेक होता है कंट्रोल स्कोप के अंदर। कंट्रोल स्कोप में हम कहते हैं अच्छा क्या काम हुआ है, कि जो काम हुआ है वो स्कोप के मुताबिक हुआ है, कम हुआ है, ज्यादा हुआ है, वो कंट्रोल मतलब वही वाला हिसाब किताब कि आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान सामने रखते हैं, साथ आप वर्क परफॉर्मेंस डाटा रखते हैं, दोनों का कंपैरिजन करते हैं, फिर बताते हैं कि जी कितना फर्क है, और इस तरीके के साथ आप उसका कंट्रोल स्कोप का भी काम होता जाता है, वर्क परफॉर्मेंस इंफॉर्मेशन बन जाती है, फिर वो रिपोर्ट बन जाती है, वगैरह वगैरह। तो मेरा ख्याल है आपको इस बात का अंदाजा हो गया होगा कि स्कोप क्या जबरदस्त रोल अदा कर रहा है इस सारे प्रोसेस के अंदर। ये जनाब इस चैप्टर को भी जरा गौर से पढ़ लीजिएगा। ये मैंने प्रोसेस तो आपको बयान कर दी, मैं इन प्रोसेस को आपको थोड़ा और खोल के भी बता देता हूँ। ये देखें, इस स्लाइड के ऊपर देखिएगा, यहाँ पे वो कहते हैं product scope, the features and functions that characterize a product, service और रिजल्ट। फिजिकल जो चीज आप बना रहे हैं, जो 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 आपकी मंजिल है, उसके क्या फंक्शन और फीचर्स होंगे, उसकी क्या करेक्टरिस्टिक्स होंगी, वो प्रोडक्ट का स्कोप है। इसमें ये कहीं नहीं बताया होगा कैसे बनेगी, क्या बनेगी, वो प्रोडक्ट स्कोप है। और प्रोजेक्ट स्कोप है the work perform to deliver the product, service और result with those specified functions and features, जो कि प्रोजेक्ट प्रोडक्ट का स्कोप था, उसके मुताबिक चीज को बनाने के लिए जो काम करना पड़ेगा वो तमाम काम मेरे प्रोजेक्ट का स्कोप कहलाएगा। वो तमाम काम जो मुझे करना पड़ेगा उन फंक्शंस और फीचर्स को पैदा करने के लिए, वो तमाम काम मेरे प्रोडक्ट सॉरी प्रोजेक्ट का स्कोप कहलाएगा। और एक बात याद रखिए कि वो काम जो मैं प्रोजेक्ट के स्कोप में रखूं वो वही काम होना चाहिए जो जो जरूरी है प्रोडक्ट प्रोडक्ट स्कोप को पूरा करने के लिए। अगर मैं उसमें कोई कोई काम छोड़ दूं, मतलब से कि दस काम जरूरी हैं प्रोडक्ट का स्कोप करने के लिए पूरा, तो मैं अगर नौ काम करूं तो इसका मतलब है मेरी प्रोडक्ट मुकम्मल नहीं हो पाएगी। और अगर मैं फालतू काम बीच में दो डाल दूं, दस के दस काम से तो प्रोडक्ट बन जाना था, अब मैं दो ऐसी मजे के लिए डाल दूं कि ये मेरे जाती काम है, तो मैं प्रोजेक्ट का पैसा एक्स्ट्रा फालतू कामों में यूज कर रहा हूं, इसको रिडंडेंट वर्क कहते हैं। ना तो का जो स्कोप है उससे कम काम किया जाए, ना ज्यादा काम किया जाए, दोनों सूरतों में इस पे चेक एंड बैलेंस होनी चाहिए। देखें, it is not the matter of कि आप आम खाएं और पेड़ ना गिने, हमें आम भी गिनने हैं और पोड़ भी, पेड़ भी गिनने हैं। जो प्रोडक्ट है बनेगी उसको तो देखना ही देखना है, चेक करना है कि ये पूरी सही बन गई है कि नहीं बनी है, लेकिन साथ ये भी चेक करना है कि जो जो काम होने थे इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए, क्या वो सारे काम हो गए हैं। पता चले आधे काम तो हुए कोई नहीं है, तो प्रोडक्ट कैसे बन गई, आपके जहन में सवाल नहीं आता। हो सकता है कि इस प्रोडक्ट के अंदर से कि ये दीवार बनी है, दीवार में अंदर खोखा भरा हुआ हो, पूरा काम ही ना किया हो, बीच में से सारा आई वॉश की हुई हो। तो मतलब ये है कि हमें ये इंश्योर करना है कि वो तमाम काम जो इस प्रोडक्ट को अचीव करने के लिए करने किए जाने थे, क्या आया कि वो सब कंप्लीट हो चुके हैं या नहीं हुए, और क्या कोई फालतू काम हुआ है। अगर फालतू काम हुआ है तो भी गलत हुआ है। तो इसको कहते हैं work and only the work, मतलब जितना वर्क रिक्वायर्ड है वो सबका सब होना चाहिए और गैर जरूरी काम वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ओनली द वर्क रिक्वायर्ड, उससे बियॉन्ड फालतू काम कोई ना किया जाए। हम अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर नॉर्मली ये डंडी मारते ही रहते हैं कि प्रोजेक्ट के काम में यार ये तो ये एक मेरा जाती काम है, ये भी शामिल कर दो, फलानी चीज, दूसरे किसी और कोई और काम भी शामिल कर दो। मुझे याद है कि हम प्रोजेक्ट कर रहे थे नादरा का, और उसके अंदर अक्सर हमें ऊपर से डिमांड आती थी कि जनाब वो मिनिस्ट्री को दस कंप्यूटर भिजवाने हैं, वो भी इसी के खाते में डाल दो। तो मैं बड़ा लड़ता था कि यार ये क्या मजाक है, प्रोजेक्ट तो ये है और इसकी कोई डिमांड नहीं है कि ये दस कंप्यूटर मिनिस्ट्री को देने हैं, तो why the hell should we give them. बल्कि वो तो खैर एक अलग बात है कि वो जो कंप्यूटर है, चलो वो तो कंप्यूटर वाली चीज है, वो मैं फिर भी कुछ बर्दाश्त कर लूं। वो उधर से रिक्वायरमेंट आई जी दस गाड़ियां हमें भिजवा दें। तो भाई तुम्हारा दिमाग खराब है, तुम क्या करना चाह रहे हो, इस प्रोजेक्ट को क्या चूस के खा जाओगे? ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि फालतू कोई काम नहीं करना, जो काम इस प्रोजेक्ट की नीड और रिक्वायरमेंट है बस वही काम करना है, फालतू काम नहीं करना। फालतू काम का बजट क्यों इसके ऊपर डालते हैं? या फॉर दैट मैटर कभी कभी तो ऐसा होता है कि फालतू काम तो आप कर रहे होते हैं, जरूरी काम सेक्रीफाइस कर रहे होते हैं, पता लगे प्रोडक्ट ही फॉल्टी बन रही है और आप पैसे डबल खर्च कर रहे हैं। यार अजीब बात है, आप गैर जरूरी कामों पे पैसा खर्च किए जा रहे हैं और जो अशद जरूरी काम है जिसके बगैर प्रोडक्ट एक्सेप्ट नहीं होनी, वो काम आपने गायब कर दिया बीच में से। ये तो बहुत ही पैथेटिक सिचुएशन नहीं हो जाती है। तो as a project manager you must be very very cautious about these things.
फिर प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल है, बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, कैसे बनाई जाए, कैसे डिसाइड किया जाए, लाइफ साइकिल के अंदर कितने वो क्या कहते हैं फेजेस बनाए जाएं, क्यों बनाए जाएं, ये एक बड़ी लंबी डिस्कशन है, अभी मैं इसके ऊपर नहीं जा सकता। फिर लाइफ साइकिल आपकी प्रिडिक्टिव होगी या एजाइल होगी, एडॉप्टिव होगी, ये भी मैं अभी डिस्कस नहीं करना चाहता। हाँ। जी, ये जनाब आपका पहला प्रोसेस आ गया, स्कोप मैनेजमेंट। ये देखिए, इसके अंदर चार्टर मुझे चाहिए, लाजमी बात है, हर मैनेजमेंट प्लान बनाने के लिए चार्टर तो चाहिए, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान चाहिए, और उसके अंदर मुझे क्वालिटी मैनेजमेंट प्लान, प्रोजेक्ट का लाइफ साइकिल डिस्क्रिप्शन और डेवलपमेंट अप्रोच। ये कहां से आई? ये अगर मुझे प्रोवाइड की गई है बुनियादी तौर पे पीछे से, तो मुझे वो वो चाहिए, अगर कोई सजेस्टेड है तो, नहीं तो मैं खुद डिजाइन करूंगा। एंटरप्राइज एनवायरमेंटल फैक्टर और प्रोसेस एसेट, यहाँ एक्सपर्ट जजमेंट करेंगे, डेटा एनालिसिस करेंगे, अल्टरनेटिव्स को एनालिसिस करेंगे। ये अल्टरनेटिव्स को एनालिसिस नहीं कर रहे कि अभी स्कोप और रिक्वायरमेंट मैनेजमेंट प्लान के असूल वज़ा कर रहा है उस हवाले से कि कौन सा टूल रखा जाए स्कोप में, कौन सा रिक्वायरमेंट में रखा जाए। इसलिए अभी कोई हमने एनालिसिस करना कोई नहीं है इधर, यहाँ सिर्फ हम ये दो management plan, scope management plan, requirement management plan यहाँ बनाते हैं, और यहाँ मतलब ये सिर्फ गाइडलाइंस इसके अंदर मौजूद हैं, काम अभी कुछ नहीं हुआ, काम हम सब्सिक्वेंटली अभी करेंगे। फिर इसमें वो कंटेंट बताया हुआ है, उसमें क्या होता है स्कोप मैनेजमेंट प्लान में और रिक्वायरमेंट मैनेजमेंट प्लान में। ओके, कलेक्ट रिक्वायरमेंट्स, ये अब आप रिक्वायरमेंट्स को कंफर्म करने वाली जो बात थी वो है। यहाँ पे आप देखें चार्टर भी चाहिए, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान भी चाहिए, प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट भी चाहिए, फिर आपका बिजनेस डॉक्यूमेंट जो बिजनेस केस है उसको भी सामने रखें, एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट जो है उसको भी सामने रखें, एंटरप्राइज एनवायरमेंटल फैक्टर को, ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस एसेट को। इंपॉर्टेंट काम है कलेक्ट रिक्वायरमेंट, क्योंकि इसी की बुनियाद पे तो चीजें आगे सेट होनी है। यहाँ एक्सपर्ट जजमेंट मेरा टूल होगा, डाटा गैदरिंग में आप देखिए क्या क्या है, ब्रेनस्टॉर्मिंग भी इस्तेमाल होगी, इंटरव्यूइंग भी इस्तेमाल होगी, focus group, questionnaire, surveys, benchmarking, data analysis में हम डॉक्यूमेंट एनालिसिस करेंगे, डिसीजन मेकिंग में voting, multi criteria decision analysis, data representation में एफिनिटी डायग्राम्स, माइंड मैपिंग, फिर इंटरपर्सनल स्किल्स के अंदर nominal group technique, observation, conversation, facilitation, context diagram, prototypes, ये सब कुछ।
और नतीजतन हम प्रोजेक्ट यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स फाइनल हो जाएंगी। तो रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स और रिक्वायरमेंट ट्रेसेबिलिटी मैट्रिक्स दो मेजर आउटपुट यहाँ से निकलेंगे। जी जनाब, क्या कह रहे हैं आप? जी सर। अच्छा, रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट तो चले वो है जहां पे रिक्वायरमेंट्स लिखी हुई हैं। Requirement traceability matrix is a very interesting document. आप ये देखें, हमने स्टेक होल्डर से बात शुरू की, स्टेक होल्डर से रिक्वायरमेंट्स नहीं, तो एक तो हर रिक्वायरमेंट का ताल्लुक किसी ना किसी स्टेक होल्डर से होगा, फिर इस रिक्वायरमेंट को पूरी करने के लिए जो काम करना पड़ेगा और जो एक्टिविटीज आएंगी आखिर में उसके साथ लिंक होगा। इसका मतलब है हर रिक्वायरमेंट को पीछे की तरफ स्टेक होल्डर तक ट्रेस किया जा सकता है और आगे की तरफ डिलीवरेबल तक ट्रेस किया जा सकता है काम के थ्रू। तो इसका मतलब ये हुआ कि कल कला अगर कोई रिक्वायरमेंट खत्म हो गई, मतलब एक स्टेक होल्डर जिसने ये रिक्वायरमेंट दी थी वो he is no more a stakeholder, तो इसका मतलब ये हुआ ये रिक्वायरमेंट भी खत्म हो गई। जब ये रिक्वायरमेंट खत्म होगी तो मुझे ये देखना होगा पूरा ट्रेस करके कि भाई ये रिक्वायरमेंट खत्म होने, ये खत्म हुई है तो कौन सा स्टेक होल्डर इंपैक्ट हो रहा है और कौन सा टास्क या कौन सा आ, क्या कहते हैं एंड रिजल्ट से ए, कौन सा एक्टिविटी है या कौन सा प्रोडक्ट है जो इससे बनता था। तो मुझे फिर वो पूरी लाइन एलिमिनेट करनी पड़ेगी और उसके मुताबिक मैं प्रोजेक्ट में जो चेंजेस लानी पड़ेंगी, हो सकता है ये क्योंकि ये स्कोप की चेंजेस हैं, ये मेजर चेंजेस होंगी, इनकी वजह से स्केड्यूल पे, स्कोप, कॉस्ट सब पे फर्क पड़ने का अंदाजा हो सकता है। तो रिक्वायरमेंट ट्रेसेबिलिटी एक चार्ट है जिसके अंदर हमने ये लिखा होता है कि इसका कहां कहां असर पड़ता है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ ट्रेसेबिलिटी मैट्रिक्स का एक मेरे ख्याल फॉर्मेट यहाँ पड़ा हुआ है। ये बाकी चीजें आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। ये वही decision making, voting, data representation, interpersonal skills. ये जो पीछे आपको दे, आपने देखा है ये चीज है, this is called context diagram. ये कॉन्टेक्स्ट बनाता है कि जनाब जो हम काम कर रहे हैं अंदरूनी तौर पे इंटरनल यूजर्स का कौन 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 एसोसिएट हैं, मतलब हायरिंग मैनेजर फलाने फलाने लोग हमारे अंदरूनी तौर पे मौजूद हैं जिन्होंने इस इस जगह पे इस इस डेटाबेस को इस्तेमाल करना है, जो बाहर के लोग हैं उन्होंने इस इस डेटाबेस को इस्तेमाल करना है, और इन डेटाबेस को आपस में कनेक्ट करता हूं। तो इंटरनल और एक्सटर्नल यूजर का रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट बनाने का एक तरीका है।
इसको कॉन्टेक्स्ट डायग्राम कहते हैं, प्रोटोटाइपिंग, और ये जनाब डॉक्यूमेंट्स आ गए और डॉक्यूमेंट्स में मैं ट्रेसेबिलिटी मैट्रिक्स की तो हाँ रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट में कौन कौन सी किस्म की रिक्वायरमेंट्स है। कुछ बिजनेस रिक्वायरमेंट्स होती हैं, कुछ स्टेक होल्डर रिक्वायरमेंट्स होती हैं, कुछ सोल्यूशन रिक्वायरमेंट्स होती हैं जिनमें फंक्शनल और नॉन फंक्शनल होती हैं, ट्रांजिशन और रेडीनेस की रिक्वायरमेंट्स हैं, प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट्स हैं, क्वालिटी रिक्वायरमेंट्स हैं। अब मैं आपको मजे की बात बताऊं, असल में प्रोजेक्ट के अंदर जो हम जिस चीज को देख रहे होते हैं वो ये दो रिक्वायरमेंट्स है, सोल्यूशन रिक्वायरमेंट, फंक्शनल और नॉन फंक्शनल। असल में फंक्शनल रिक्वायरमेंट जो है ये हमारी स्कोप की रिक्वायरमेंट्स हैं, स्कोप वैलिडेशन जिसके ऊपर होती है, और नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स ये हमारी प्रोजेक्ट क्वालिटी की रिक्वायरमेंट्स है। अब लोग ये नहीं समझते, वो कहते हैं जी वो क्वालिटी रिक्वायरमेंट तो ये वाली है, ये जो बाहर लिखी हुई है क्वालिटी रिक्वायरमेंट ये है हमारी ऑर्गेनाइजेशन की क्वालिटी रिक्वायरमेंट। अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन आईएसओ सर्टिफाइड है तो हर काम जो इस ऑर्गेनाइजेशन में होगा उसकी कुछ क्वालिटी रिक्वायरमेंट्स होंगी। तो प्रोजेक्ट भी हो रहा है तो उसके ऊपर भी वही असूल लागू होगा, वही क्वालिटी रिक्वायरमेंट्स के ऊपर अप्लाई होंगी। ये वो वाली क्वालिटी रिक्वायरमेंट्स हैं जो ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हैं। इसी तरह ये जो प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट्स हैं, ये प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट्स ये वाली नहीं है, हमारे डिलीवरेबल के ऊपर नहीं है, ये है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सिस्टम हमारा क्या है उसके हिसाब से हमें क्या असूल और ज़वाबित बताए गए हैं, ये वो प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट्स। फिर है ट्रांजिशन और रेडीनेस रिक्वायरमेंट। जब हम ये चीज बना लेंगे और ये हैंडओवर करेंगे तो ट्रांजिशन में हमें क्या क्या शराइत पूरी करनी पड़ेंगी, कैसे हमने जो हैंडओवर करना है, किस हालत और किस शक्ल में करना है, ये ट्रांजिशन रिक्वायरमेंट्स वो हैं। स्टेक होल्डर जो मांग रहे हैं वो स्टेक होल्डर रिक्वायरमेंट है, बिजनेस के रिक्वायरमेंट बिजनेस रिक्वायरमेंट है। तो असल में you are now concerned with the solution requirement, जिसमें फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स आपकी स्कोप वैलिडेशन की रिक्वायरमेंट्स हैं और नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट आपके प्रोजेक्ट के अंदर क्वालिटी की रिक्वायरमेंट्स हैं। ये बात मैंने आपको बताई है, अक्सर लोगों को इस बात का बिल्कुल पता नहीं होता। और आखिरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो है ट्रेसेबिलिटी मैट्रिक्स। ट्रेसेबिलिटी मैट्रिक्स में कहता है कि ये ये चीजें आप एक टेबल बनाएं, उसमें आप बाकायदा उसको हर ट्रेस ट्रेसेबिलिटी आइटम को जिसको ट्रेस करना है उसको एक नंबर दें, उसका एक नाम रखें, उसका रैशनल इसमें ऐड करें कि ये क्यों डाला है, उसका उस उस रिक्वायरमेंट का ओनर कौन है, सोर्स क्या है, प्रायोरिटी क्या है, वर्जन कौन सा है, करंट स्टेटस इसका क्या है, ये रिक्वायरमेंट इस वक्त एक्टिव है, कैंसिल हो चुकी है, डेफर्ड है या क्या है, और इसकी स्टेटस की जो जो एक्टिव है या कैंसिल्ड है तो किस डेट से एक्टिव या कैंसिल।
फिर जनाब ये एक फॉर्मेट आपके सामने रखता हूं मैं रिक्वायरमेंट ट्रेसेबिलिटी का। अगर आप देखें यहाँ पे उसने आइडेंटिफिकेशन दी है, फिर उसकी एसोसिएट आईडी दी है, फिर रिक्वायरमेंट डिस्क्रिप्शन क्या है, फिर उसने लिखा है कि ये जो रिक्वायरमेंट है किस बिजनेस नीड, अपॉर्चुनिटी, गोल्स या ऑब्जेक्टिव्स को एड्रेस करती है, वो यहाँ लिख दें। कौन से प्रोजेक्ट ऑब्जेक्टिव स्कोप को, टाइम को या कॉस्ट को एड्रेस करती है, वो यहाँ लिख दें। डब्ल्यूबीएस के किस डिलीवरेबल को ये रिक्वायरमेंट लिंक करती है, प्रोडक्ट के डिजाइन, कौन से डिजाइन किस पोर्शन को ये लिंक करती है, प्रोडक्ट के डेवलपमेंट के किस पोर्शन को लिंक करती है, और इसको करने की एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया या टेस्ट केसेस क्या है। तो इस तरह से अगर हमने लिखी हो तो हम इस इस रिक्वायरमेंट को ट्रैक कर सकते हैं कि अच्छा यार फलानी नीड, बिजनेस नीड खत्म हो गई है तो ये पूरी लाइन यहाँ से मिटा दी जाए, इन टेस्ट केसेस भी खत्म कर दिए जाएं, ये सब कुछ खत्म कर दिया जाए। तो इस तरीके के साथ हम इसको ट्रैक कर सकते हैं। This is a way of using the requirement traceability matrix. फिर आपके स्कोप का आ जाता है जी, डिफाइन स्कोप में यहाँ पे असल में वो चीजें सारी बनती हैं जो मैंने आपको बताया कि आपने वो जो फेजेस बनानी है और वो सब कुछ आपको मैंने बताया वो यहाँ पे होता है। तो प्रोजेक्ट स्कोप स्टेटमेंट का मतलब यही है कि प्रोडक्ट स्कोप, प्रोजेक्ट स्कोप अलग किया, फिर उसकी स्कोप स्टेटमेंट के अंदर हम ये बयान करते हैं इसको हम कितने टुकड़ों में बांट रहे हैं, फेजेस क्या होंगी और हर फेज का आउटपुट क्या होगा, कौन जिम्मेदार होगा इसका, और इस तरह की बातें। लेकिन तफसीलात फिर डब्ल्यू बी एस बनता है, डब्ल्यू बी एस में हम उसको ब्रेक डाउन करते हैं। खैर जी, this is all about scope. इस चैप्टर को थोड़ा आप व्यू करके आइएगा ताकि अगली क्लास में हम अगले हफ्ते जब मिलें तो then we can start talking about schedule. फिर हम हार्ड कोर स्केड्यूल पे बातें किया करेंगे। हम ये जो अननेसेसरी चीजें थी जिनको सिर्फ रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट के लिए पढ़ रहे थे, ये बस हमने जितना पढ़ना था पढ़ लिया। हाँ अलबत्ता अगर आपका कोई क्वेश्चन होगा, किसी चीज को आप डिफाइन मजीद करवाना चाहेंगे तो मैं दोबारा भी डिस्कस कर सकता हूँ, लेकिन you you must be ready for starting the schedule. Ji, any questions?
सही। जी सही है सर, मेरी तरफ से तो ओके है, जबरदस्त।
चलें जी,
तो बस ये डब्ल्यू एस डिक्शनरी का था मुझे कंफ्यूजन कि ये अ, शायद डिटेल होती है, लेकिन आज आपने बताया कि ये वर्क पैकेज की सिर्फ लिस्ट को डब्ल्यू एस डिक्शनरी कहते हैं।
लिस्ट विद सम एट्रीब्यूट्स, उसके कुछ थोड़े बहुत तफसीलात के ये क्या करती है और क्या क्या इस वर्क पैकेज की क्या खसूसियत है, इसका कहाँ से लिंक है, इस तरह दो चार उसमें डाटा डाला जा सकता है।
सही। और ये नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट जो है वो क्वालिटी की रिक्वायरमेंट होती है बस, क्वालिटी।
वो क्वालिटी की रिक्वायरमेंट है बिल्कुल। जी हाँ
सही, राइट, थैंक you.
जी सनान, आपकी तरफ से क्या फीडबैक है?
सनान भाई चले गए? यार सनान को पकड़ना बड़ा मुश्किल है। खामोशी से स्लिप हो जाता है।
पता नहीं जल्दी चले गए या
नहीं नहीं बैठे हुए हैं वो कहीं उठ के गए।
तो वो ऊपर शो हो रहा है उनका।
नहीं नहीं वो हैं नजर आ रहे हैं।
अच्छा।
ही इज मतलब वो कंप्यूटर ऑन छोड़ गायब हो गए।
सही।
अच्छा एनीवे जी मैं क्लोज करता हूँ। टाइम हो गया है।
<laughs>
Thank you next time.
ठीक है sir, okay sir, thank you. Next इंशाल्लाह थर्सडे को।
जी बिल्कुल बिल्कुल। ओके जी टेक केयर खुदा।
सही, ओके सर, थैंक यू।